हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे स्टैंडर्ड 10th Maths 1 algebra का चैप्टर नंबर 6, जिसका नाम है statistics. हम लोग इसके Practice Set 6.1 से शुरू करेंगे। ये चैप्टर जनरली सबको बहुत बोरिंग लगता है, बट ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग चैप्टर है because इसके बेसिस पे आगे जाके आप लाइफ में प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, आप स्टॉक मार्केट करना चाहते हैं या फिर आप डेटा एनालिटिक्स करना चाहते हैं तो statistics के बिना आप कुछ नहीं कर पाओगे। एमबीए भी करना है तो statistics करना पड़ेगा, बिजनेस करना है तो उसमें भी statistics यूज होगा, स्पोर्ट्स में जाना है तो उसमें भी statistics काम आएगा। ठीक है, तो हर जगह ये काम आने वाला है, इसलिए चैप्टर अच्छे से करना है। और रीजंस चाहिए अच्छे से करने के लिए तो बोर्ड में इसका वेटेज बहुत ज़्यादा अच्छा है और ये एकदम सिंपल है, इसमें ज़्यादा दिमाग लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्रिएटिविटी नहीं बतानी है, इसमें जो स्टेप्स मैं दे रहा हूँ बस वैसे ही सॉल्व करना है, ज़्यादा दिमाग लगाया तो रॉन्ग हो जाएगा। ठीक है, तो ये चैप्टर बहुत ध्यान से करना है और हर एक क्वेश्चन मैं करा रहा हूँ तभी सॉल्व कर लो, ताकि बाद में जाके इसमें ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करना पड़े। शुरू करते हैं। तो ये चैप्टर में हम लोग ये दो टाइप के प्रॉब्लम स्टडी करने वाले हैं। एक है मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी, ये हमने नाइन्थ स्टैंडर्ड में भी किया था। सेंट्रल टेंडेंसी का मतलब होता है एक बहुत बड़ा डेटा दिया होगा आपको, वो डेटा पूरा पढ़ना बहुत डिफिकल्ट है, वो पूरे डेटा को एक सिंगल नंबर अगर बता सकता है तो उसको बोलते हैं सेंट्रल टेंडेंसी, सेंट्रल। ठीक है, वो ज-, नंबर जनरली बीच में होता है। और दूसरा है graphical representation of statistical data. इसमें अलग-अलग टाइप के ग्राफ्स होंगे, आपको डेटा दिया जाएगा और आपको वो ग्राफिकल फॉर्म में उसको रिप्रेजेंट करना है ताकि वो सुंदर दिखे। तो बेसिकली ये क्या है, सुंदर बनाना डेटा को। खाली नंबर्स देखोगे तो बोर होगा, लेकिन डायग्राम बना के ग्राफ पेपर पे उसको दिखाओगे तो वो अच्छा दिखेगा। ठीक है, तो डेकोरेशन करना है। इसमें क्या करना है, बहुत सारा डेटा दिया होगा, वो डेटा के साथ खेल कर उसके ऊपर कुछ ऑपरेशंस करके उसका मेकअप करके एक सिंगल नंबर देना है। ठीक है, वो एक सिंगल नंबर जो होता है वो या तो mean हो सकता है, मीडियन हो सकता है, मोड हो सकता है। ठीक है, उसको बोलते हैं सेंट्रल टेंडेंसी, जो वो सारे डेटा को रिप्रेजेंट करता हो। एग्जाम्पल लेते हैं, mean का मतलब होता है एवरेज। ठीक है, एग्जाम्पल ले लो, विराट कोहली ने एक मैच में 100 रन बनाए, दूसरे मैच में 20 बनाए, तीसरे में 0 और चौथे में 80। ठीक है, ये चारों मैच में आउट हो गया। क्रिकेट का एवरेज निकालना थोड़ा अलग होता है, क्योंकि अगर क्रिकेट में not out रहेंगे ना तो एवरेज थोड़ा अलग से कैलकुलेट होता है। लेकिन ऐसे अज्यूम करो कि विराट कोहली 4 मैच में ऐसे खेला एंड ये उसके स्कोर से और हर मैच में आउट हुआ, तो अपन क्या बोल सकते हैं, उसका एवरेज क्या आएगा, ये चारों को ऐड करेंगे और डिवाइड किससे करेंगे, 4 से, क्योंकि 4 मैच है, 1 2 3 4। तो क्या आएगा देखो, 100 प्लस 20 120, 120 प्लस 0 120, 120 प्लस 80 200। तो एवरेज आएगा 200 डिवाइड बाय क्या आ जाएगा 4। ये क्या मिलेगा, 4 वन जार फोर फाइव जार ट्वेंटी, फोर जीरो जीरो, तो आ गया 50। तो विराट कोहली के 4 स्कोर बताने की जरूरत नहीं है, हम बोल सकते हैं Virat Kohli on an average her match में 50 रन मारता है। ठीक है, आया समझ में? ये एवरेज ऐसे कैलकुलेट किया। अभी भी बता रहा हूँ, ऐसे मत बोलना अरे सर को तो कुछ क्रिकेट समझ में नहीं आता, एवरेज थोड़ी ना ऐसे कैलकुलेट होता है। अगर ये नॉट आउट होता ना तो थोड़ा प्रॉब्लम आता, लेकिन मैं क्रिकेट नहीं सिखा रहा आपको, मैं स्टैट सिखा रहा हूँ। क्रिकेट का एवरेज कैसे कैलकुलेट करते हैं आप चेक करो। नॉट आउट होगा ना तो ये नंबर चेंज हो जाएगा, ठीक है, नीचे वाला नंबर। अगर ये एक मैच में नॉट आउट होता सपोज इधर, तो ये डिवाइड बाय फोर की जगह पे डिवाइड बाय थ्री होता, लेकिन वो statistics के चैप्टर से उसका कोई लेना देना नहीं है। क्रिकेट पसंद है तो आप ये सीख सकते हो अलग से जाके, ठीक है, फ्रेंड्स के साथ प्रैक्टिस कर सकते हो ताकि statistics इंटरेस्टिंग लगे। आया समझ में? तो ये इतना बड़ा डेटा था, उसको एक सिंगल नंबर से रिप्रेजेंट किया। आप बोलेंगे सर चार है, चार का एक किया, क्या फर्क पड़ा? बट ये चार की जगह पे चालीस भी हो सकता है। कोहली ने दो सौ तीन सौ मैच के लिए, वो दो सौ तीन सौ मैच का हर एक स्कोर थोड़ी ना याद कर सकते हो, डिसाइड कर सकते हो। तो सारी मैचेस का उसका स्कोर लेके एक नंबर बनाना, सेंट्रल टेंडेंसी, ठीक है, ये सारे डेटा को एक नंबर से रिप्रेजेंट करना। समझ में आया क्या करने वाले हैं हम लोग? नाइन्थ में हमने क्या किया था? नाइन्थ में हमारा डेटा जो था वो अनग्रुप्ड था। अनग्रुप मतलब हर एक डेटा आपको दे दिया गया था। जैसे कि अगर आपके क्लास में मैथ्स में बच्चों को कितने मार्क्स आए, तो हर एक बच्चे का अलग-अलग मार्क्स आप पेपर पे लिखोगे एंड फिर उसके हिसाब से मीन निकालोगे, उसको बोलते हैं अनग्रुप्ड, कोई ग्रुप नहीं बनाया था। लेकिन अगर सौ मार्क का पेपर है तो टीचर बोलेगी यार एक काम करती हूँ ना, मैं हर एक ग्रुप का इतना क्यों कैलकुलेट करूं, मैं अलग-अलग क्यों करूं, मैं ग्रुप बना देती हूँ, ठीक है। तो क्या बोलेगी, जीरो से लेकर ट्वेंटी तक का एक ग्रुप, ट्वेंटी से लेकर फोर्टी मार्क्स आए वैसा एक ग्रुप, फोर्टी से सिक्सटी आए वैसा एक ग्रुप, सिक्सटी टू एट्टी आए वैसा एक ग्रुप, एट्टी टू हंड्रेड आए वैसा एक ग्रुप, टोटल पांच ग्रुप बने। तो टीचर को जब टेबल बनाना होगा तो उसको सिर्फ पांच चीजें बतानी पड़ेगी, ठीक है। नहीं तो अगर सौ बच्चे होते तो हर एक बच्चे का अलग-अलग मार्क्स लिखना पड़ता। यहाँ पे ग्रुप बना दिया, तो हम टेंथ में ग्रुप डेटा स्टडी करेंगे, ठीक है। हर एक जो डेटा होगा उसको ग्रुप में डिवाइड कर देंगे। आया समझ में? पक्का? नहीं समझ में आया तो इससे भी चैप्टर का कोई लेना देना नहीं है। ये चैप्टर इतना ज्यादा सिंपल है, इसमें सिर्फ मैं जो स्टेप्स दूंगा वो करना है। फालतू का दिमाग लगाया, लगाओ, है दिमाग तो बहुत लगाएंगे आप लोग, मुझे पता है, लेकिन ज्योमेट्री में लगाओ ना यार, जहां पे दिमाग की जरूरत है, क्रिएटिविटी की जरूरत है, ज्यादा सोचना पड़ता है, वर्ड प्रॉब्लम्स में लगाओ। इसमें क्यों लगा रहे हो यार, ये तो स्टेप वाइज सॉल्व करना है, एकदम टाइम पास, ठीक है, स्टेप वाइज, नो दिमाग। चलो शुरू करते हैं फर्स्ट मेथड से। ये चैप्टर में क्वेश्चंस कुछ ऐसे दिखते हैं, आप देखेंगे, सिर्फ लास्ट लाइन पढ़ो, find the mean time spend by students for the studies by direct method, ठीक है, यहाँ पे डायरेक्ट मेथड दिया हुआ है। फिर सेकंड में क्या दिया हुआ है, सेकंड में दिया हुआ है Assumed Mean Method, ठीक है। थर्ड में क्या दिया हुआ है, थर्ड में दिया हुआ है अगेन डायरेक्ट मेथड, ठीक है। फोर्थ में क्या दिया हुआ है, फोर्थ में दिया हुआ है Assumed mean method, तो यहाँ पे डाल देते हैं अज्यूम्ड mean, ठीक है। दोनों मेथड सेम है, देखो assumed mean, assumed mean, second और फोर्थ। फिर क्या दिया है फिफ्थ में? फिफ्थ में एक नया ही नाम दिख रहा है, Step Deviation Method, नाम भी थोड़ा डेंजरस लग रहा है। सिक्स्थ में भी Step Deviation Method. तो आपको समझ में आ गया होगा कि टोटल हमारे पास तीन मेथड है mean कैलकुलेट करने के। एक ये ग्रीन कलर वाला Direct Method, लाइट ग्रीन दिख रहा है Assumed Mean Method, और ये ब्लू टाइप जो दिख रहा है वो Step Deviation Method. कलर मत याद रखना, ये ऐसे ही आपको दिखाने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है, नहीं तो रट्टा मार के नोट लिए होंगे और ये ग्रीन कलर मतलब Direct Method, ऐसे नहीं होता है, ठीक है। हाईलाइट कर रहा हूँ ताकि आपको दिखे कि ये अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस इसमें हैं। इनफैक्ट अगर ये लिखा नहीं होता ना कि ये mean आपको ये मेथड से निकालनी है, अगर यहाँ पे सपोज ऐसा लिखा होता find the mean time spend by students for their studies, full stop, ये बाय Direct Method नहीं लिखा होता, तो आपको जो मेथड पसंद आए, आपको जो मेथड पसंद आए मतलब ये तीन में से कॉपी करने वाला मेथड नहीं कि सामने से कॉपी किया सर मेरा मेथड वो है, नहीं चलेगा। ये तीन में से कोई भी मेथड से आप करो चलेगा, लेकिन अगर क्वेश्चन में दिया है कि ये ही मेथड से करना है तो चुपचाप कर लेना वही मेथड से, नहीं तो जीरो मिलेगा। उसने बोला Direct Method से करो और आपने स्टेप डिविएशन किया, भले ही कितनी सुंदर हैंड राइटिंग निकाली, अच्छा आंसर आया, राइट आया, डेकोरेट किया, फिर भी जीरो। वाई? Because जो मेथड बोला था वो फॉलो नहीं किया, ठीक है। तो मेथड वो फॉलो करना, अगर ये नहीं दिया होता तो जो मन में आया करो, है ना, जो मन में आया मतलब जो मेथड अच्छा लगे वो करो, बट अगर दिया है तो जो मेथड दिया है वही करना है। अब मैं सोच रहा हूं कि मैं ये एक क्वेश्चन आपको तीन मेथड से कराता हूं ताकि तीनों मेथड आपके दिमाग में घुस जाए और आपको समझ में आए कि आंसर तो सेम ही आता है, सेम या ऑलमोस्ट सेम, क्योंकि यहाँ पे अप्रोक्सीमेशन का चांस होता है because division वगैरह है तो डेसिमल आने का चांस है, ठीक है। फिर हम लोग फटाफट से, क्योंकि फर्स्ट क्वेश्चन में मैं आपको तीनों मेथड सिखा दूंगा, फिर 2 3 4 5 6 फटाफट से करेंगे, ओके। तो चलो शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। ये चैप्टर में जो थियोरी दिया है ना, वो थियोरी देख के बहुत डर लगता है, लेकिन मैंने बताया स्टेप वाइज है। इसमें टेबल देख के एक टेबल बनाना है, बस वो टेबल कैसे बनाना है वो इंपॉर्टेंट है, और वो टेबल बनाने में कोई दिमाग नहीं लगाना है, सिर्फ दो तीन चीजें याद रखनी है। तो जैसे मैंने आपको बताया, mean कैलकुलेट करने के तीन मेथड्स हैं। पहला मेथड है Direct Method, दूसरा है Assumed Mean Method और तीसरा है Step Deviation Method. ये सब देख के डरना नहीं है, इसको हम इतना ईजी वे में ब्रेक डाउन कर देंगे कि आपको ऑटोमेटिकली आ जाएगा, देखते ही समझ जाएगा कि करना क्या है। इसमें मेन ये होता है कि आपको ये टेबल बनाने में टाइम बहुत जाता है, और अगर बनाने में सोचना पड़ा तो और ज्यादा टाइम जाएगा, इसलिए हम लोग ऐसा करेंगे कि आपको कम से कम सोचना पड़े। तो Direct Method में मैं आपको बता दूं होते हैं 4 कॉलम्स। अभी के लिए इसके अंदर क्या लिखा है वो बिल्कुल भी मत देखना, सिर्फ इतना याद रखो Direct Method में होते हैं 4 columns, Assumed Mean Method में होते हैं 5 columns and Step Deviation Method में होते हैं 6 कॉलम्स। ऐसा मत सोचो सर रट्टा मरवा रहे, मेरे पास ऑप्शन नहीं है, अगर मैं आपको याद नहीं कराऊं ना तो वहां पे आप बैठेंगे और सोचेंगे Direct Method, और गलती से आपने Direct Method में 5 कॉलम्स बना दिए, लग गई बात, ठीक है। फिर वो टेबल को रब करके कैंसिल करके फिर से बनाना, उतना टाइम आपके पास एग्जाम में नहीं होता। Statistics में आपको फर्स्ट अटेम्प्ट में ही क्वेश्चन राइट करना पड़ेगा, नहीं तो फिर वो क्वेश्चन गया और वो क्वेश्चन में जो टाइम वेस्ट हुआ उसके कारण आगे भी टाइम वेस्ट होगा। मैं आपको डरा नहीं रहा, मैं आपको तैयार कर रहा हूं कि आपको ये एग्जैक्टली ये स्टेप्स फॉलो करने। याद रखना है कि Direct Method में 4 कॉलम्स, Assumed Mean Method में 5 कॉलम्स, Step Deviation Method में 6 कॉलम्स, ठीक है। अब ये याद कैसे करते हैं उसके अलग-अलग शॉर्ट फॉर्म्स यार, काफी लोग ऐसे करते हैं कि ऐसे डी ए एस डैश करते हैं और 4 5 6, ठीक है। अगर आप क्रिकेट फैन हैं तो आप Direct Method में बोल सकते हो राहुल द्रविड़, क्योंकि राहुल द्रविड़ हमेशा नंबर 4 पे बैट करता था, he was the best batsman at number 4। Assumed Mean Method में आप मोहम्मद अजहरुद्दीन करके क्रिकेटर सुना है, आई एम श्योर सुना होगा अगर आपको क्रिकेट पसंद है तो। मोहम्मद अजहर लिख रहा हूं शॉर्ट फॉर्म में, he was a batsman at number 5। और मोहम्मद अजहर देखो अज्यूम्ड mean, काफी इजीली याद हो जाएगा, Assumed Mean Method number 5, 5 columns होते हैं। और स्टेप डिविएशन में तो लेजेंड कौन, एम एस धोनी, ठीक है। एम एस धोनी क्या है देखो, एस स्टेप डिविएशन। और एम एस धोनी किस चीज के लिए फेमस है, एक तो 6 नंबर पे बैटिंग करने के लिए और छक्के मारने के लिए, 6 मारने के लिए, राइट। तो एम एस धोनी का नंबर 6। तो या तो आप ऐसे याद कर लो या फिर डैश करो और 4 5 6 करो, आपकी मर्जी है, इसके कोई मार्क्स नहीं मिलने वाले आपको, ठीक है। डैश मतलब Direct Method, Assumed Mean Method, Step Deviation Method, 4 5 6। और अगर ऐसे याद रखना है, द्रविड़ 4 नंबर पोजीशन, डी मतलब डायरेक्ट, मोहम्मद अजहरुद्दीन 5 पोजीशन पे बैट करता था, एंड ए एम मतलब Assumed Mean Method। और एम एस धोनी 6 मारने के लिए फेमस था and he used to come at number 6 most of the times. S और डी से Step Deviation Method, इसलिए 6 तो 6 कॉलम्स, ठीक है। हर बच्चे को ये याद करना बहुत जरूरी है because erase करके वापस बनाने का टाइम एग्जाम में नहीं मिलेगा। ओके, तो अब ये मेथड के कॉलम्स हमने समझ लिए कि कितने आएंगे, कॉलम में क्या आएगा वो हम नहीं देख रहे हैं, ठीक है, कितने आएंगे वो देख रहे हैं। अब सैंपल क्वेश्चन ऐसा दिया गया होगा जिसमें ऐसे ग्रुप वाइज डेटा होगा और वो डेटा में फ्रीक्वेंसी क्या है, इसको फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। फ्रीक्वेंसी क्यों बोलते हैं? फ्रीक्वेंसी का मतलब होता है कौन कितनी बार आ रहा है। आपको चाहिए तो आप इंग्लिश में फ्रीक्वेंटली वर्ड से फ्रीक्वेंसी को याद कर सकते हैं। फ्रीक्वेंटली मतलब बार बार, राइट, और फ्रीक्वेंसी मतलब कितनी बार कौन आ रहा है। तो 0 से 2 के बीच में टाइम दिया हुआ है और उसमें कितने बच्चे हैं, 7 बच्चे हैं। तो हर बच्चा 0 या हर बच्चा 2 है क्या? नहीं। 0 से 2 के बीच में 1, 1.5, 1.8, ये एक्चुअली फर्स्ट क्वेश्चन है प्रैक्टिस सेट का कि कौन सा बच्चा कितने घंटे पढ़ रहा है। तो 0 आवर्स से 2 आवर्स बच्चे पढ़ते हैं। वैसे कितने बच्चे हैं क्लास में? 7 स्टूडेंट्स हैं।
तो वो 0.1 आवर हो सकता है कोई बच्चा आधा घंटा पढ़ रहा हो, कोई एक घंटा पढ़ रहा हो, कोई 1.5 पढ़ रहा हो, है ना। वैसे सात बच्चे हैं। वैसे ही टू टू फोर में एटीन, फोर टू सिक्स में ट्वेल्व, ऐसे इन लोगों ने डेटा डिवाइड कर दिया है। मैंने आपको बताया था नाइन्थ में ये चीज हम लोग ग्रुप नहीं करते थे, ऐसे हम लोग हर एक बच्चे का फाइंड करते थे। अच्छा, स्टूडेंट वन 0.1 आवर्स पढ़ रहा है, स्टूडेंट टू जीरो आवर्स पढ़ रहा है, स्टूडेंट थ्री दो घंटे पढ़ रहा है, स्टूडेंट फोर फाइव आवर्स पढ़ रहा है। तो बहुत बड़ा डेटा बनता था, बहुत बड़ा टेबल बनता था। ऐसा रियल लाइफ में आप नहीं कर सकते। रियल लाइफ में आपको करना है तो आपको ग्रुप करना पड़ेगा, ठीक है। एंड आपको ये ग्रुप खुद से करना नहीं पड़ता, क्वेश्चन ही आपको ऐसा आता है, बस आपको क्वेश्चन देख के डरना नहीं है। ऐसे नहीं सोचना कि जीरो माइनस टू दिया, this is zero to two. Now इसमें देखो one two three four five six, ठीक है, इसको हम वर्टिकली बनाएंगे तो सिक्स इसमें कॉलम्स हैं, ठीक है। जब हम ये बनाएंगे तो इसमें सेवन रोज होंगे, हम लोग इसको रोज में प्लॉट करेंगे, ठीक है। तो पहला तो टाइम का आ ही जाएगा, फिर one two three four five, पांच इसके आएंगे, दो तीन चार पांच, फिर ये जो एक एक्स्ट्रा है ना ये टोटल का आएगा, जो हम लोग इस पे यहाँ पे मस्ती करने वाले हैं उसका टोटल, ठीक है। तो टेबल कैसे बनाना है, Direct Method में अगर मुझे ये क्वेश्चन सॉल्व करना है तो मुझे पता है मुझे चार कॉलम्स बनाना है। यहाँ पे क्या लिखा है वो देखो मत अभी, तो मुझे चार कॉलम्स बनाने हैं, किधर भी देख लो, ठीक है। अगर Assumed Mean Method से सॉल्व करने वाला तो इसमें आपको पांच कॉलम बनाने पड़ेंगे, स्टेप डिविएशन में आपको छह कॉलम बनाने पड़ेंगे। रोज कितने होंगे यहां से काउंट करने का, one two three four five six, इसमें सिक्स है ना, तो एक एक्स्ट्रा टोटल के लिए, तो one two three four five six और एक एक्स्ट्रा सेवन जो है वो टोटल के लिए आएगा। सेम चीज इसमें देखो one two three four five six seven, ठीक है। ये मैंने सेवन नहीं बनाया क्योंकि ये क्वेश्चन के लिए मैंने ये टेबल नहीं बनाया था, बट उसमें भी सेवन आएगा, हर एक में वैसा ही होगा, ओके। तो ये मुझे पता है कि यहाँ पे बनाना है। जो फर्स्ट कॉलम होता है ना उसको बोलते हैं क्लास। क्लास मतलब ये जो ग्रुप बनाया ना, ये इसको बोलते हैं क्लास, ठीक है। ये क्लास के बच्चे जो जीरो से टू आवर्स तक पढ़ते हैं वो क्लास। आपकी जो स्टैंडर्ड होती है स्टैंडर्ड टेन स्टैंडर्ड नाइन वो क्लास नहीं, क्लास एट क्लास नाइन नहीं, ये ग्रुप को क्लास बोलते हैं। तो यहाँ पे आप क्लास लिख देंगे, लेकिन यहाँ पे क्लास क्या थी, टाइम की क्लास थी, तो टाइम आवर्स लिख दिया, ठीक है। ये वाला कॉलम जो है वो तीनों में आएगा सबसे पहला कॉलम, ठीक है। ये क्वेश्चन में फ्री में दिया गया होता है आपको, हर जगह आपको फर्स्ट कॉलम क्लास का बनाना होता है। जो सेकंड कॉलम है, सेकंड कॉलम भी तीनों जगह सेम आएगा, उसको बोलते हैं क्लास मार्क, ठीक है। क्लास मार्क, क्लास मार्क क्या होता है, जो एक क्लास होती है ना उससे ही आता है। तो जीरो और टू वाली क्लास अगर मैं यहाँ पे लिखूं तो इसका क्लास मार्क क्या आएगा, zero plus two divide by two. जो भी पहला नंबर है दूसरा नंबर है दोनों को ऐड करने का और टू से डिवाइड करने का, ठीक है। तो zero plus two divide by two होगा टू डिवाइड बाई टू ना, जीरो प्लस टू टू होता है, टू डिवाइड बाई टू होगा वन, तो इसका क्लास मार्क आएगा वन।
जब मैं टू टू फोर का करूंगा तो यहाँ पे लिखूंगा टू टू फोर, फिर पहला नंबर प्लस दूसरा number divide by two, two plus four क्या आएगा six, six divide by two, two one jar two three jar, तो आया थ्री, तो इसका क्लास मार्क आएगा थ्री। वैसे आप आगे क्लास मार्क निकालते जाओगे one three five seven nine करके आएगा, ठीक है। फिर ये जो तीसरा कॉलम है यहाँ पे, अब ये क्लास मार्क तो मैंने दोनों जगह तीनों जगह निकाल दिया, करेक्ट। अब जो फ्रीक्वेंसी है ये क्वेश्चन में आपको फ्री में दिया गया है, ये वाला सीधा कॉपी करना है, लेकिन कहां कॉपी करना है? जब Direct Method करोगे तो second last, Assumed Mean Method करोगे तो भी second last, Step Deviation Method करोगे तो भी सेकंड लास्ट। सेकंड लास्ट मतलब लास्ट से एक पहले, हमेशा फ्रीक्वेंसी उसमें ही लिखना, ठीक है। जरूरी नहीं है आगे लिखोगे तो रॉन्ग नहीं मिलेगा, लेकिन मैं बता रहा था ना आपको दिमाग यूज करना ही नहीं है। तो फ्रीक्वेंसी जो फ्री में दिया गया है वो हमेशा सेकंड लास्ट कॉलम में आप डाल देंगे। तो ये सेवन, एटीन, ट्वेल्व, टेन, थ्री, ठीक है। अब ये हर बार फ्रीक्वेंसी नहीं लिख सकते, इसलिए उसके जगह पे एफ आई लिखते हैं। ये एफ का मतलब होता है फ्रीक्वेंसी, और ये आई क्या है? आई मतलब वो खुद नहीं, आई मतलब ये आई की वैल्यू चेंज होती रहेगी। जब फर्स्ट वैल्यू लिखेंगे तो एफ वन होता है, तो आई के जगह पे वन आ जाएगा। जब सेकंड वैल्यू लिखोगे तो F two, second column second row है ना, थर्ड वाला लिखोगे एफ थ्री, फोर्थ वाला लिखोगे एफ फोर। ये लिखना नहीं होता, बट आपको समझना है कि आई उसके लिए। जब इलेवेंथ ट्वेल्थ में जाके या एमबीए में जाके statistics करोगे तभी आई आपको बहुत काम आने वाला है, ठीक है। ये क्लास मार्क को, ये क्लास मार्क कहाँ से आया? ये वाले वेरिएबल से, उसको एक्स बोलते हैं, तो क्लास मार्क एक्स आई लिख देते हैं। एक्स आई मतलब एक्स वन मतलब पहला क्लास मार्क, एक्स टू मतलब टू दूसरा, एक्स थ्री मतलब तीसरा, ऐसे करके, ठीक है। तो इसको एक्स आई से लेबल करते हैं, इसको एफ आई से लेबल करते हैं, ओके। तो फ्रीक्वेंसी और क्लास ये तो हर क्वेश्चन में फ्री में मिला था आपको। कहां पे बनाओगे? क्लास हमेशा पहला होगा और फ्रीक्वेंसी हमेशा सेकंड लास्ट होगा। कोई भी मेथड यूज कर लो, सेकंड लास्ट होगा। और क्लास से हम लोग कैलकुलेट करते हैं क्लास मार्क। मैंने आपको बताया क्लास मार्क कैसे कैलकुलेट करते हैं। जो आपको क्लास दी गई है उसका lower value plus upper value divide by two, हमेशा डिवाइड बाय टू ही होगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे टू है इसलिए डिवाइड बाय टू किया। अगर मुझे टू टू फोर का क्लास मार्क निकालना है तो मैं two plus four divide by two करूंगा, ठीक है। तो क्लास मार्क, तो आपके तीन कॉलम Direct Method में हो गए, तीन कॉलम आपके Assumed Mean Method के भी सॉल्व हो गए, तीन कॉलम आपके Step Deviation Method के भी हो गए। अब Direct Method में सिर्फ एक कॉलम बचा, वो तो हम लोग इजीली कर लेंगे। क्या है, Assumed Mean में दो कॉलम बचे और Step Deviation में तीन कॉलम बचे। अब ये जो लास्ट कॉलम है ना, ये हमेशा उसके प्रीवियस टू कॉलम्स का मल्टीप्लिकेशन होगा हर मेथड में। Assumed Mean करोगे तो भी, Step Deviation Method करोगे तो भी, जिस तरह मैं सिखा रहा हूं उसमें अगर आपने पोजीशन चेंज करी तो ऐसा नहीं होगा, लेकिन आपको यही मेथड करना है। जो लास्ट कॉलम होगा वो हमेशा उसके प्रीवियस टू कॉलम्स का मल्टीप्लिकेशन होगा, इसलिए ये आप पहले बना ही नहीं सकते। इसके पहले आपको ये दो कॉलम निकालने पड़ेंगे तो ही आप ये कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे भी ये जो लास्ट कॉलम होगा ये ये दोनों का मल्टीप्लिकेशन होगा, तो इसको निकालने के लिए आपके पास ये दोनों होना चाहिए। फ्रीक्वेंसी तो आपको फ्री में क्वेश्चन में मिल गई थी, लेकिन ये आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा, ठीक है।
यहाँ पे फ्रीक्वेंसी आपको मिली थी, क्लास मार्क आपने निकाला, दोनों को मल्टीप्लाई करके ये कॉलम आ जाएगा। फ्रीक्वेंसी को मैं एफ आई बोल रहा था, क्लास मार्क को मैं एक्स आई बोल रहा था, तो ये क्या आएगा, इसका और इसका multiplication F I X I, इसको फाइव साई भी बोलते हैं, एक्स आई का साई होता है ना, सी नहीं होता, फाइव साई बोलते हैं, ठीक है। तो ये लास्ट वाला जो है इसका मल्टीप्लीकेशन है, आप एफ आई एक्स आई बोल दो भाई अगर फाइव साई नहीं बोलना है तो, ठीक है। तो Direct Method के चार कॉलम तो एकदम इजीली हो गए। Assumed Mean Method में आपको एक चीज एक्स्ट्रा करनी पड़ती है, वो जब मैं सॉल्व करूंगा तब बताऊंगा। स्टेप डिविएशन में जो अज्यूम मीन में किया वो तो करना ही है, ठीक है, जो यहां पे किया वो करना है, प्लस एक और कॉलम एक्स्ट्रा आएगा। देखो ना इसमें छह कॉलम है, ठीक है, तो वो भी हम लोग निकालेंगे। तो पहले हम लोग ये क्वेश्चन Direct Method से सॉल्व करते हैं। Practice Set 6.1 के फर्स्ट क्वेश्चन में दिया है, the following table shows the number of students and the time they utilize daily for their studies. आपके बारे में यही है, बच्चे कितना पढ़ रहे हैं, ठीक है, कुछ बच्चे दिए हुए हैं, उन बच्चों का एक टेबल बनाया है कि कौन सा बच्चा कितना पढ़ रहा है। Find the mean time spend by students for their studies by Direct Method. अभी अगर प्रिंसिपल को जानना है कि ये क्लास के बच्चे कितने घंटे पढ़ते हैं, तो क्या टीचर जाके बताएगी अच्छा सुरेश है ना ये इतने घंटे पढ़ रहा है, अजहर इतने घंटे पढ़ रहा है, राहुल पांच घंटे पढ़ रहा है, विराट कोहली पूरे टाइम खेलते रहता है आधा घंटा पढ़ रहा है। बहुत टाइम लग जाएगा ना प्रिंसिपल को हर एक क्लास के बारे में जानना है। तो आपकी टीचर क्या करेगी, आपके क्लास का डेटा ऐसे ऑर्गेनाइज करेगी और इसका मीन निकालेगी, ठीक है, Direct Method से। और वो मीन जो आएगा वो एक नंबर प्रिंसिपल को बताएगा कि अच्छा ऑन एन एवरेज ये क्लास के बच्चे इतने घंटे पढ़ते हैं। अगर वो नंबर कम हुआ तो प्रिंसिपल उस चीज पर एक्शन ले सकता है कि अच्छा ये बच्चे कम पढ़ रहे हैं इसलिए इनका रिजल्ट अच्छा नहीं आ रहा, तो हम लोगों को इनको ज्यादा पढ़ने बिठाना पड़ेगा। अब वो बोलेंगे लेकिन आप तो पढ़ेंगे नहीं, लेकिन पढ़ना है, ठीक है। तो ये डेटा यूज करके डिसीजन लिया जा सकता है, इसलिए statistics बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा मत सोचो और ये डेटा हमने ऑर्गेनाइज किया तो हमको ज्यादा पढ़ना पड़ेगा, अभी के लिए नहीं, आगे का देखना है। तो ये डेटा ऑलरेडी आपको दिया है जिसमें आपको क्लास ऐसी दी हुई है और ये जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, कोई भी चीज का नंबर ऑफ मतलब वो फ्रीक्वेंसी है, ठीक है, कितनी बार, नंबर ऑफ, तो ये उसकी फ्रीक्वेंसी है। और ये आपको ऐसे देते हैं टेबल, लेकिन हम जब सॉल्व करेंगे उसको ऐसे बनाएंगे, करेक्ट। तो Direct Method बोला है, Direct Method मतलब कितने कॉलम, Direct Method मतलब चार कॉलम, ठीक है। और रोज कितने बनेंगे, one two three four five six और एक एक्स्ट्रा सेवन टोटल का रोज, ठीक है। तो यहां पे जब मैं इसका टेबल बनाऊंगा तो ऐसा बनेगा table, one two three four, four columns क्यों, because Direct Method है। One two three four five six seven, seven rows क्यों है, because यहाँ पे one two three four five six seven आएंगे ना, एक एक्स्ट्रा आएगा कॉलम, ठीक है। तो यहाँ पे एक एक्स्ट्रा आएगा इसलिए यहाँ पे भी एक एक्स्ट्रा आ जाएगा। सबसे पहले क्या लिखेंगे, ये जो क्लास दी गई है इसको लिखेंगे क्लास, और टाइम आवर्स दिया है ना तो टाइम लिख देंगे, ठीक है। यहाँ पे टोटल लिख देंगे नीचे because ये टोटल वाला रो है। फिर हम लोग लिखेंगे यहाँ पे क्लास।
यहाँ पे क्लास क्या है, टाइम आवर्स, तो उसकी जगह पे टाइम आवर्स लिख दिया। ये क्लास लिखना जरूरी है, हाँ जरूरी है, हर बार लिखना है, तीनों मेथड में लिखना है, ठीक है। तो ये क्लास लिख दिया है यहाँ पे। नेक्स्ट क्या करेंगे हम लोग, नेक्स्ट हम लोग फ्रीक्वेंसी लिखेंगे सेकंड लास्ट कॉलम में। फ्रीक्वेंसी क्या है, फ्रीक्वेंसी मतलब नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो है यहाँ पे, okay, number of students. Frequency को कैसे डिनोट करते हैं वेरिएबल, जैसे हम लोग एंगल को थीटा लिखते थे, फ्रीक्वेंसी को एफ आई लिखते हैं। याद रखना है एफ आई ही लिखना है। ये इधर क्यू है तो बीच में लिखेंगे क्यू आई, क्योंकि क्यू बहुत क्यूट है, नहीं चलेगा। फ्रीक्वेंसी को एफ आई लिखते हैं पूरी दुनिया में। अब क्लास आपको फ्री में दिया है, जो फ्री में दिया है ना डेटा वो हमेशा बनाने का। सपोज आपको एग्जाम में टाइम नहीं मिला, ये लास्ट क्वेश्चन आप सॉल्व कर रहे हो और आपको टाइम नहीं मिला, तो भी ये टेबल बना के ये क्लास और फ्रीक्वेंसी तो प्लॉट करके आना, क्योंकि इसमें कोई कैलकुलेशन नहीं लगते, देख के सीधा लिख देना है वहां पे, तो इसके भी मार्क्स मिलेंगे आप, ठीक है। अगर नहीं आता क्वेश्चन, मेथड नहीं आता, तो भी ये टेबल बनाना है और क्लास और फ्रीक्वेंसी तो लिखना ही है। ये वीडियो देख रहे हो आप तो आपको आने ही वाला है, बट टाइम नहीं मिला या आया नहीं तो ये कर सकते हो। अब आपके पास दो ऑप्शन है, पहले तो एक क्लास सारी यहाँ पे कॉपी कर लो, फ्रीक्वेंसी सारी यहाँ पे कॉपी कर लो, या फिर ये जो कॉलम्स है इनको लेबल कर दो। कॉलम्स को लेबल कर देते हैं। क्लास के बाद क्या आता है, क्लास का मार्क, ठीक है। ये मार्क्स नहीं है जो आपके क्लास में है, class mark is a different thing which is labelled as X I. हमेशा एक्स आई से लेबल करते हैं। अभी आप सोचोगे सर क्लास मार्क में कोई एक्स नहीं है तो एक्स आई क्यों है? यार ये बहुत पहले से एक्स यूज करते हैं इसके लिए। एक्चुअली ये जो क्लास का जो वैल्यू होता है ना उसको वेरिएबल बोलते हैं ना, it changes. सो वेरिएबल हम लोग हमेशा एक्स से डिनोट करते हैं, राइट, इसलिए उसको एक्स आई से लेबल करते हैं। अब पीछे क्रो बोल रहा है उस पर ध्यान मत दो, मैं जो बोल रहा हूं उस पर ध्यान दो, ठीक है। पीछे वो आवाज कर रहा है उसको भी statistics सीखना है। तो यहाँ पे क्लास मार्क एक्स आई आपने लेबल कर दिया। ये वाला कॉलम हमेशा ये दोनों कॉलम का मल्टीप्लीकेशन होता है, तो क्या आएगा वहां पे आपको मिलेगा frequency into class mark. Frequency F I से डिनोट करते हैं, क्लास मार्क एक्स आई से डिनोट करते हैं। तो आपने लिखा F I into X I, into का सिंबल डालने की जरूरत नहीं है, एफ आई और एक्स आई बाजू बाजू में लिखा मतलब वो मल्टीप्लाई कर रहे हैं, दो दो साथ में नहीं बैठे। अब ये काफी बुक्स में पहले क्लास मार्क इंटू फ्रीक्वेंसी लिखते हैं, ठीक है, इसको एक्स आई एफ आई लिखते हैं। क्या फर्क पड़ता है, टू थ्री जार भी सिक्स होता है, थ्री टू जार भी सिक्स होता है। आप ए इंटू बी लिखो कि बी ए लिखो, अब और बा दोनों का वैल्यू सेम आने वाला है। तो ये एफ आई एक्स आई, कुछ बच्चे इसको फिक्सी बोलते हैं, मत बोलो यार, फाइव आई बोल दो, चलो फिक्सी बोलना है तो बोल दो, लेकिन कंफ्यूज मत होना, आई नीचे आता है, ठीक है। तो आपने ये चार कॉलम इजीली बना दिए। फर्स्ट कॉलम और ये सेकेंड लास्ट कॉलम तो फ्री में क्वेश्चन में दिया हुआ है, तो अगर मैं इसको प्लॉट करूंगा, इसके लिए मैंने कोई दिमाग लगाया नहीं, हमने कॉपी किया जिसमें आप एक्सपर्ट हो, तो यहाँ पे ये लिख लिया। फिर ये फ्रीक्वेंसी प्लॉट की, कहाँ पे फ्रीक्वेंसी कैसे पता चला, नंबर ऑफ, ठीक है, फ्रीक्वेंसी हमेशा नंबर ऑफ होता है, तो यहाँ पे मैंने फ्रीक्वेंसी प्लॉट कर दी, प्लॉट कर दी मतलब टेबल में भर दी। ये दो कॉलम सिर्फ भर दिए तो भी आपको थोड़े मार्क्स तो मिल ही जाएंगे, ठीक है।
तो ये दो कॉलम तो हमेशा भरने ही हैं। अब बचा क्लास मार्क और फ्रीक्वेंसी इंटू क्लास मार्क। अब एक क्लास मार्क कैसे कैलकुलेट करेंगे? मैंने बताया था आपको, अगर ये वाला क्लास मार्क कैलकुलेट करना है तो this plus this divide by two, तो zero plus two divide by two, zero plus two क्या होता है टू, और नीचे का टू तो है ही, टू वन जार टू वन jar, one upon one क्या होता है वन। तो आपको आंसर मिल गया वन, तो आपने यहाँ पे क्लास मार्क लिख दिया वन। वैसे ही जब इसका करोगे तो क्या आएगा, कैलकुलेशन नहीं बताना है यहाँ पे, ठीक है। Two plus four divide by two, two plus four होता है सिक्स, सिक्स डिवाइड बाई टू क्या आ जाएगा थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे लिख दिया थ्री। आपको पैटर्न दिख रही है फोर और सिक्स, यहाँ पे टू और फोर के बीच का नंबर थ्री, जीरो और टू के बीच का नंबर वन, तो यहाँ पे फोर और सिक्स के बीच का नंबर फाइव, फिर सिक्स और एट के बीच का नंबर सेवन, एट और टेन के बीच का नंबर नाइन। वो बीच का ही आएगा ना, because आप एवरेज निकाल रहे हैं दोनों का, दोनों को ऐड करके डिवाइड बाई टू करना मतलब एवरेज निकाल रहे हो, ठीक है। तो आपको ये कॉलम भी मिल गया एकदम आसानी से। अब लास्ट कॉलम कैसे कैलकुलेट करेंगे? लास्ट कॉलम हमेशा उसके पहले दो कॉलम का मल्टीप्लीकेशन होगा, हमेशा इस तरह करोगे तो हमेशा, ठीक है। ऑर्डर चेंज मत करना, फ्रीक्वेंसी हमेशा सेकंड लास्ट ही बनाना। फ्रीक्वेंसी भले आपको क्वेश्चन में पहले ही दिया है लेकिन आप नहीं बनाएंगे, आप खाली जगह छोड़ेंगे बीच में क्लास मार्क के लिए, ओके। तो ये आप कैसे निकालोगे, इसका और इसका मल्टीप्लीकेशन, सेवन वन जार सेवन, eighteen three jar fifty four, twelve five jar sixty, ten seven jar seventy, correct, three nine jar twenty seven. तो आपको चारों कॉलम मिल गए। इसका मतलब आपका काम नहीं खत्म हुआ, लेकिन आपने टेबल तो बहुत ही सक्सेसफुली बना लिया। आपको कैलकुलेट क्या करना है याद है? आपको टेबल नहीं बनाना, आपको एक्चुअली mean कैलकुलेट करना है, लेकिन mean बनाने के लिए ये टेबल बनाना पड़ता है, ठीक है। तो mean कैलकुलेट करना है। अब आप इन दोनों को यूज करके mean कैलकुलेट कर सकते हो, कैसे वो बताऊंगा, लेकिन आपको समझा कि टेबल को कैसे भरा हमने। यहाँ पे आपको क्लास दी गई थी और फ्रीक्वेंसी दी गई थी। पहले हमने क्लास और फ्रीक्वेंसी भरा, फ्रीक्वेंसी हमेशा सेकंड लास्ट, Direct Method है इसलिए चार कॉलम। रोज कितने आएंगे इसमें, रोज हमने निकाले one two three four five six, इसलिए रोज आ गए सेवन, ठीक है, एक एक्स्ट्रा टोटल के लिए बन गया टेबल। अब टेबल बनने के बाद तो बहुत ही टाइम पास है। mean का एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला है, वो फॉर्मूले से हम लोग इसको कैलकुलेट कर लेंगे। तो यहाँ पे आप लोग ये सब चीजों का टोटल करेंगे, ठीक है। यहाँ पे आप इसका पूरा टोटल करोगे और यहाँ पे आप इसका पूरा टोटल करोगे। अब ये टोटल तो करना बहुत ईजी है, लेकिन वो टोटल को नाम देना पड़ेगा because वो आप यूज करने वाले हो, ठीक है। तो यहाँ पे जो टोटल आने वाला है ना वो क्या है, सारे एफ आई को ऐड करके आ रहा है। तो आप ऐसे तो नहीं लिख सकते सारे एफ आई को ऐड करेंगे, वो लिखने का एक तरीका है जो हम लोगों ने नाइन्थ स्टैंडर्ड में सीखा था, सिग्मा या फिर समेशन। ऐसी जो साइन होती है ना, ये एकदम परफेक्ट बनाने की जरूरत नहीं है, आप ऐसे लिख सकते हो। इसको बोलते हैं सिग्मा या समेशन साइन। इसका मतलब क्या है, ये सारे जो रोज है उनका सम। तो आप लोग क्या लिखोगे, सिग्मा, लेकिन क्या एफ आई, ये पूरे जो एफ आई थे उसका सम। और ये सिग्मा एफ आई को लिखने में बहुत लोगों को कंटाला आ रहा था, इसलिए उसको नाम दे दिया एन, ठीक है। तो अगर आपको कैपिटल एन दिखा तो भी आपको समझ जाना चाहिए कि सारे एफ आई का सम है वो, मतलब समेशन एफ आई।
और समेशन एफ आई दिखा तो भी तो देख के समझ ही जाएगा कि सारे एफ आई का सम है वो, ठीक है। जब मैं यहां पे करूंगा तो मैं क्या लिखूंगा, समेशन फाई साई, ठीक है, इक्वल टू, और इसका टोटल कर दूंगा यहाँ पे। आया समझ में? सिग्मा साइन देख के डरना नहीं है, उसका मतलब है ये सारों का सम या एडिशन। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया n equal to summation phi और यहाँ पे लिख दिया समेशन एफ आई एक्स आई। इसका कोई अलग नाम नहीं दिया एम करके या ऐसा कुछ करके, इसका ही दिया बिकॉज ये वाला बहुत यूज होता है। आया समझ में? तो इसका टोटल करो, एटीन एंड सेवन हो जाएगा twenty five, twenty five and twelve हो जाएगा thirty seven, plus ten forty seven plus three fifty. तो यहाँ पे मुझे मिलेगा फिफ्टी। इनका सम करो, four plus seven eleven plus seven आ जाएगा eighteen, one, one plus five six, six plus six twelve plus seven nineteen plus two twenty one, तो आंसर आ जाएगा टू वन एट। अभी आपको ये दो मिल गया, ठीक है। अब आप mean निकालोगे। mean का फॉर्मूला क्या है? पहले तो mean को बोलते क्या है? mean को बोलते हैं एक्स बार। Statistics का या स्टैट्स का सबसे बड़ा प्रॉब्लम ही ये है कि इसमें इतने अलग-अलग नए टर्म्स आते हैं ना, हर प्रैक्टिस सेट में कुछ नया इंट्रोड्यूस होता है, इसलिए बच्चे थक जाते हैं वो याद कर करके। लेकिन आप एक्चुअली टोटल चैप्टर में देखो ना तो इतने ज्यादा नए टर्म्स हैं नहीं, ठीक है। तो mean को बोलते हैं एक्स बार। अच्छा है ना, आगे जाके इलेवन ट्वेल्थ में आपको बार बार mean mean नहीं लिखना पड़ेगा। कुछ बच्चे mean से रूट के इसमें कंफ्यूज भी हो जाते हैं, अरे he so mean to me, this is not that mean, right. So it is easier to write it as X bar. Tenth में आपको mean भी लिखना पड़ेगा एंड एक्स बार भी लिखना पड़ेगा। टॉर्चर है ना, बट लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो mean एंड एक्स बार का फॉर्मूला अगर मुझे चाहिए तो ये हमेशा, ठीक है, यहाँ पे जो आता है ना उसके ऊपर हमेशा बार आएगा। अभी यहाँ पे ये एक्स क्यों लिखा मैंने आपको बताता हूँ। इसका फॉर्मूला आएगा summation F I X I या phi psi upon summation phi. Last column में जो आया वो और सेकेंड लास्ट कॉलम में जो आया वो, ये सेकेंड लास्ट कॉलम वाला हमेशा समेशन एफ आई होता है, तो ये तो कभी चेंज नहीं होने वाला, कोई भी मेथड कर लो, ये चेंज होगा और ये चेंज होगा बिकॉज हमेशा ये कॉलम सेम नहीं रहेगा, है ना, क्योंकि ये चेंज होगा ना, वो आप आगे के मेथड में देख लेना। लेकिन यहाँ पे ये फॉर्मूला काफी सिंपल है, लास्ट कॉलम में जो आया वो और सेकंड लास्ट कॉलम में जो आया वो। अब अच्छे से देखो, ये फाइव फाइव कैंसिल होने का आप इमेजिन कर सकते हो, ऐसे कैंसिल नहीं होता, ठीक है। ये ऐसा नहीं कि दोनों मल्टीप्लाई हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है लेकिन ये अलग अलग कैलकुलेट करके मल्टीप्लाई होगा। पर अगर ये दोनों कटेगा तो बचेगा क्या, एक्स आई। तो इसलिए जो mean कैलकुलेट होगा उसको एक्स बार लिखेंगे। अगर यहाँ पे एक्स आई के जगह पे होता है डी आई, तो ये ये कैंसिल होके क्या आता है, डी बचता ना, तो ये होता है डी बार। अगर यहाँ पे एक्स आई के जगह पे होता है यू आई, तो इमेजिन करो फाइव फाइव कैंसिल होगा तो क्या बचेगा, यू आई, तो बोल, उसको बोलेंगे यू बार। जो भी यहाँ पे एक्स्ट्रा आ रहा है ना कट करने के बाद, उसका बार कैलकुलेट, उसका एवरेज कैलकुलेट होता है, ओके। अब फाइव साई क्या है, देखो फाइव साई है टू हंड्रेड एंड एटीन, तो टू हंड्रेड एटीन और समेशन फाइव है फिफ्टी, तो टू हंड्रेड एटीन अपॉन फिफ्टी, ये सॉल्व करेंगे तो आपको मिल जाएगा mean का वैल्यू। इसको सॉल्व कैसे करेंगे, यहाँ पे अगर आप कट करेंगे ना, काफी लोग इसको डायरेक्टली कट करके सॉल्व करेंगे, लेकिन आप इमेजिन करो आपको 5 का टेबल तो बहुत इजीली आता है। अगर मैं इसको कट करूं तो हो जाएगा टू ट्वेंटी फाइव जार और ये हो जाएगा टू वन जार टू, टू जीरो जार जीरो और टू नाइन जार eighteen. Hundred and nine divide by twenty five. Twenty five का टेबल ईजी है या 5 का टेबल ईजी है? 5 का ईजी है ना। तो अगर मुझे इसको सॉल्व करना है तो मैं कैसे सॉल्व करूंगा? मैं इसको करूंगा 218 डिवाइड बाय 5। याद रखना मैंने जीरो को इग्नोर किया है अभी के लिए, जब ये स्टेप लिखूंगा तब मैं जीरो को इनकॉर्पोरेट कर लूंगा। तो जब इसको सॉल्व करूंगा तो क्या आता है देखो, फाइव फोर जार ट्वेंटी, वन बचा, ये एट नीचे आया, फिर क्या आ जाएगा फाइव थ्री जार फिफ्टीन, थ्री आ गया, ठीक है। अब decimal point zero, five six jar thirty और ये जीरो। अब सबसे बड़ी गलती है लोग सीधा आंसर लिख देंगे 43.6। यार यहाँ पे 218 डिवाइड बाय 50 था, मैंने क्या किया है 218 डिवाइड बाय 5, ठीक है, ये जीरो को इग्नोर किया। जब भी नीचे एक जीरो एक्स्ट्रा आएगा तो डेसिमल पॉइंट लेफ्ट शिफ्ट होगा ना, एक, एक जीरो एक्स्ट्रा है तो एक शिफ्ट होगा, तो क्या आ जाएगा, ये डेसिमल इधर शिफ्ट हो जाएगा और मुझे आंसर मिलेगा 4.36। ये आ गया मेरा मीन। बट क्वेश्चन में क्या दिया था, ये क्या था भाई, ये टाइम था, ठीक है। टाइम कितना पढ़ रहे हैं बच्चे, तो मुझे पता है 4.36 पढ़ रहे हैं। क्या 4.36 केजीज? नहीं, टाइम का यूनिट यहाँ पे दिया हुआ है आवर्स, तो यहाँ पे आएगा आवर्स। तो फाइनल आंसर जब लिखेंगे तब लिखेंगे कि हर एक बच्चा अगर हम देखें तो ऑन एन एवरेज 4.36 आवर्स के लिए पढ़ रहा है, या फिर बोल सकते हैं mean of this particular situation is 4.36 hours. ये कैलकुलेशन सिर्फ ऐसे ही कर सकते हैं क्या? नहीं, बहुत सारे तरीके हैं, ठीक है। अगर आपको कट करके करना था टू ट्वेंटी फाइव ज़ार टू हंड्रेड एंड नाइन ज़ार, तो वो भी कर लो, सेम आंसर आएगा। 109 डिवाइड बाय 25 करोगे तो एग्जैक्ट सेम आंसर आने वाला है। ओके, वैसे करके करो और मुझे कमेंट में जल्दी से बताओ कि आपको ये direct method, this is direct method, okay, देख के ही समझ जाता है ना, चार कॉलम है देखो, तो यहाँ पे ऊपर Direct Method लेबल कर देना। तो चार कॉलम में आपने सॉल्व किया तो उसको बोलते हैं Direct Method, और आपने mean निकाल लिया 4.36 आवर्स। आया समझ में? देख लो यहाँ पे ये फॉर्मूला क्या है, F I X I upon summation F I. देख के डरावना लग रहा है, पहली बार देख रहे हो इसलिए डरावना लग रहा है, है नहीं बिल्कुल भी, ठीक है। ये एक्स एफ नीचे आई, समेशन का साइन, ये इसके ऊपर बार, ये सब देख के पहली बार ऑब्वियसली डर लगता है, मुझे भी लगता था जब मैं पहली बार आया था, लेकिन ये बार बार करोगे तो ये आपको लगेगा अरे क्या टाइम पास है, इससे इजी कुछ है ही नहीं पूरे अलजेब्रा में। ओके, तो ये हो गया आपका सबसे पहला method which is Direct Method. Step wise चार क्यों बनाए, ये क्यों बनाया समझो और फटाफट से इसको कॉपी करो, ठीक है। फेयर में इसको कैसे लिखेंगे बताऊंगा, उसके बाद कॉपी करना।
ऐसे लिखेंगे इसको फेयर में। ऊपर Direct Method लिखा, पूरा टेबल बनाया, रफ वर्क मैंने 109/25 किया ताकि जो बच्चों को ये करने में प्रॉब्लम था वो ये भी समझ ले। मैंने 218 डिवाइड बाय 50 आपको रफ वर्क में बताया था कैसे करेंगे, आंसर दोनों में 4.36 ही आने वाला है। फाइनल आंसर कैसे लिखा देखो, the mean of the time spent by the students for their studies is 4.36 hours. ये स्टेटमेंट मैंने खुद से नहीं सोचा, ये आपको टेक्स्ट बुक में ही दिया गया था। Mean time spent by students for their studies, यही पूछा था तो मैंने लिख दिया the mean time spent by students for their studies is 4.36 hours. देख लो यहाँ पे। ओके, चलो फटाफट से वीडियो पॉज करके ये कॉपी करो, रफ वर्क बताओ, ठीक है, साइड में या नीचे कहीं पे। डन, Direct Method समझ गया। अब ये सेम क्वेश्चन हम लोग Assumed Mean Method से सॉल्व करेंगे। तो अब सेम क्वेश्चन करेंगे हम Assumed Mean Method से। Assumed Mean Method में क्या होता था याद है? मोहम्मद अजरुद्दीन 5 नंबर बैट्समैन, तो 5 कॉलम आएंगे, 1 2 3 4 5। नंबर ऑफ रोज कैसे डिसाइड किए थे? क्वेश्चन में दिया था 6 कॉलम, तो यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 और एक एक्स्ट्रा टोटल वाला, ठीक है। क्लास मैंने बोला था Assumed Mean और डायरेक्ट में सेम आएगा। फ्रीक्वेंसी हमेशा सेकंड लास्ट कॉलम, लास्ट के जस्ट एक पहले आएगा, तो फ्रीक्वेंसी भी मैंने सेम टू सेम यहाँ पे प्लॉट कर दिया, ठीक है। ये भी चेंज नहीं होने वाला, सिर्फ ये एक अलग टर्म दिखाया आपको, वो मैं बता दूंगा आपको क्या है। ओके, अब हमको ये, ये और ये भरना है। ये तो स्टैंडर्ड था, क्या था भाई ये? ये था अपना एक्स आई, जिसको क्या बोलते थे? Class mark. Class mark कैसे कैलकुलेट करते हैं याद है? जो क्लास की lower limit plus upper limit, इसको लोअर बोलते हैं, इसको अपर बोलते हैं ना, दोनों को ऐड करके डिवाइड बाई 2, तो 0 प्लस 2 डिवाइड बाई 2 क्या आ जाएगा? 0 प्लस 2 डिवाइड बाई 2 होगा 2 डिवाइड बाई 2 which is 1। ये हमने पहले वाले Direct Method में भी किया था तो मुझे पता ही है 1 आ गया। वैसे ही 2 और 4 के बीच में आएगा 3, यहाँ पे 4 प्लस 6 10 आएगा, डिवाइड बाई 2, 10 डिवाइड बाई 2 होता है 5, तो यहाँ पे मैं 5 लिख सकता हूँ, फिर यहाँ पे 7, फिर यहाँ पे 9। क्लास मार्क हमने पहले ही कैलकुलेट किया था। अब Assumed Mean Method में देखो नाम में क्या है, Assumed Mean, मतलब आप पहले ही मीन अज्यूम कर रहे हो। क्या ये वो मीन है जो उसने पूछा था? क्वेश्चन में उसने पूछा है कि फाइंड the mean, उसने मीन पूछा है। हम क्या ले रहे थे? हम ले रहे थे Assumed Mean. अभी Assumed Mean आपका फाइनल आंसर नहीं होगा, नहीं तो कितना इजी हो जाता। Assumed Mean क्या होता है कि जो ये क्लास मार्क आया ना, इसमें कोई बीच वाला वैल्यू, तो यहाँ पे देखो कितने वैल्यूज है, 1 2 3 4 5। तो अगर मैं ये वैल्यू लूं तो बीच में है ना, इसके ऊपर भी दो वैल्यू है, इसके नीचे भी दो वैल्यू, 1 2, ठीक है। जहां पे 4 कॉलम होंगे ना वहां पे प्रॉब्लम आएगा, लेकिन वैसा एक क्वेश्चन है वहां पे मैं आपको बता दूंगा वहां पे क्या करना है। एकदम टाइम पास है, वहां पे कुछ भी करो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पे ये वाला जो वैल्यू है इसको Assumed Mean लेते हैं, बीच में जो है इसके ऊपर दो है, इसके नीचे दो है, तो इसको हम लोग लेबल कर देंगे ए, Assumed Mean. ये अलग स्टेप हो गया Direct Method से, ठीक है। तो ये 5 को मैंने लेबल कर दिया ए।
अब ये यूज करके हम लोग ये वाला कॉलम कैलकुलेट करेंगे। समझ में आया? तो ये कॉलम को लेबल करेंगे हम D I which is equal to X I minus A. अभी एक्सप्लेन करता हूं। ये डी एक्चुअली होता है डिविएशन, जो स्टेप डिविएशन में डी आ रहा है, बट आप ऐसे समझ लो ये डी मतलब दूरी, ठीक है। ये डी मतलब ये हर एक जो आपको यहाँ पे क्लास मार्क मिल रहा है इसकी दूरी ए से आपको निकालनी है कि ये बच्चा ए से कितना दूर बैठा हुआ है, ये ए से कितना दूर है, ये खुद ए से कितना दूर है, सेवन ए से कितना दूर है, नाइन ए से कितना दूर है। कितना दूर है कैसे निकालोगे? जो भी वैल्यू है उसमें से ए माइनस कर दोगे तो पता चल जाएगा ना वो कितना दूर है। अब वन फाइव से कितना दूर है, देखो एक्स आई, ये वाले के लिए एक्स आई क्या है वन, तो यहाँ पे वन माइनस ए क्या है फाइव। देखो एक्स आई माइनस ए है ना फॉर्मूला। अब देख लो यहाँ पे फॉर्मूला स्टैंडर्ड हो जाएगा एक्स आई माइनस फाइव, क्योंकि अपना ए फिक्स है। तो जब मुझे ये रो कैलकुलेट करना है, ये रो के लिए एक्स आई क्या है वन माइनस फाइव तो स्टैंडर्ड है, वन माइनस फाइव क्या आ जाएगा माइनस फोर ना, वन छोटा है फाइव बड़ा है, छोटे में से बड़ा निकालोगे तो आंसर नेगेटिव आने वाला है। फाइव माइनस वन आता है फोर, लेकिन आंसर नेगेटिव आएगा तो माइनस फोर आएगा इधर, ठीक है। तो जब मैं ये कैलकुलेट करूंगा तो आ जाएगा माइनस फोर। जब मैं यहाँ पे कैलकुलेट करूं तो एक्स आई माइनस फाइव है फॉर्मूला, एक्स आई है three minus five, three minus five छोटा माइनस बड़ा, तो मुझे पता है फाइव माइनस थ्री होता है टू, लेकिन छोटा माइनस बड़ा आंसर नेगेटिव आना चाहिए तो माइनस टू आएगा आंसर, तो यहाँ पे लिख दिया माइनस टू। फिर से यहाँ पे क्या फॉर्मूला आएगा X I minus five, X I क्या है यहाँ पे फाइव, ठीक है, और माइनस फाइव तो ऐसे का ऐसा है। बच्चों ये आई है ना, इससे क्या पता चलता है कि कौन सा रो, जब मैं ये वाला करूंगा ना तो ये एक्स आई की जगह पे वन आएगा, तो एक्स वन, ये एक्स वन है अपना, ये अपना एक्स टू है, सेकेंड रो है ना, देखो रो नंबर वन टू थ्री फोर फाइव, ये क्या है, ये एक्स थ्री है, ये क्या है एक्स फोर है, ये क्या है एक्स फाइव है। तो जब मैं यहाँ पे कैलकुलेट करूंगा तो क्या आएगा, आई के जगह पे थ्री, तो X three minus five, X three क्या है फाइव और minus five, five minus five क्या आ जाएगा जीरो। हमेशा अज्यूम्ड मीन वाला जो रो आएगा ना वो जीरो होगा, because वो खुद माइनस खुद होगा, खुद माइनस खुद तो जीरो आता है, तो यहाँ पे आंसर आ गया जीरो। फिर ये जब सेवन का कैलकुलेट करूंगा तो क्या आ जाएगा, एक्स आई की जगह पे seven minus five, seven minus five क्या होता है टू, तो यहाँ पे लिख दूंगा टू। जब इसका कैलकुलेट करूंगा तो क्या आ जाएगा nine minus five, nine minus five होता है फोर। समझ में आया? तो वन फाइव से कितना दूर है, माइनस फोर दूर है। थ्री फाइव से कितना दूर है, माइनस टू दूर है। देखो ना यार, नंबर लाइन पे आप बनाओगे तो zero minus one minus two minus three one two three ऐसे करते हो, करेक्ट। तो ऐसे फोर फिर फाइव, जब मैं वन की दूरी निकालूंगा, ये वन है अपना, उसकी दूरी फाइव से निकालूंगा तो कितना है, देखो पीछे है one two three four, four steps दूर है, लेकिन पीछे है इसलिए माइनस फोर। नंबर लाइन बनानी नहीं है, लॉजिक एक्सप्लेन कर रहा हूं।
फिर जब आप फाइव की दूरी फाइव से निकालोगे, फाइव की दूरी खुद फाइव से तो जीरो ही आएगी ना, ऐसे कर करके निकाला। बट उसका शॉर्ट फॉर्म क्या है कि X I minus five, X I minus A, A की वैल्यू फाइव है इसलिए फाइव आ गया। तो यहाँ पे देखो one minus five minus four, three minus five minus two, फिर five minus five zero, seven minus five two and nine minus five four. हर एक वैल्यू में से ए माइनस करना है, ए वाली जो वैल्यू है उसमें से भी ए माइनस करना है, इसलिए जीरो आ रहा है। ठीक है, तो आपका ये कॉलम बन गया डी I. D I क्या बताता है? दूरी। इंग्लिश में दूरी नहीं होता, बट डी से दूरी, हम लोग दूरी निकाल रहे हैं ना, वन की दूरी कितनी है, अज्यूम्ड मीन से। ठीक है, अब ये कॉलम आ गया। मैंने आपको बताया जो लास्ट कॉलम होता है ना, वो हमेशा इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन होता है। ठीक है, फ्रीक्वेंसी तो हमने पहले लिख दी थी, जो लास्ट कॉलम है वो इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन होगा। तो उसके जगह पे क्या लिख देंगे हम लोग, फ्रीक्वेंसी इंटू डिविएशन। ये डी एक्चुअली डिविएशन का है, मैं दूरी बोलता हूं ताकि आपको समझ में आए। और फ्रीक्वेंसी को हमने एफ आई से लेबल किया, दूरी डी है इसलिए उसको डी आई से लेबल किया। तो यहाँ पे जब मैं लिखूंगा तो क्या आ जाएगा, F I into D I. Okay, ये एक्स आई माइनस ए सब लिखने की जरूरत नहीं है, खाली डी आई लिखोगे तो भी चलेगा, लेकिन मैं बोलता हूं लिखो ताकि आपको यहाँ पे कैलकुलेट करने में आसानी हो। ठीक है, ये एफ आई और डी आई का मल्टीप्लीकेशन आएगा, F I D I, multiply करो, ये सेवन इंटू फोर आएगा ट्वेंटी एट, लेकिन यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे माइनस है, प्लस इंटू माइनस माइनस, तो मुझे मिलेगा माइनस ट्वेंटी एट। फिर एटीन इंटू माइनस टू, याद है ना, सेकेंड लास्ट कॉलम और उसके पहले का कॉलम ये देता है, तो एटीन टू जार होता है थर्टी सिक्स, लेकिन यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे माइनस है, प्लस इंटू माइनस आ जाएगा माइनस, तो मुझे मिलेगा माइनस थर्टी सिक्स। फिर ट्वेल्व इंटू जीरो बहुत डिफिकल्ट है, वन ट्वेंटी आएगा ना, किसी भी नंबर को जीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर क्या आएगा, जीरो। ठीक है, फिर टेन टू जार दोनों पॉजिटिव है, टेन टू जार होता है ट्वेंटी, तो आंसर आ जाएगा ट्वेंटी। फिर आता है three four jar which is twelve. Okay, अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, हम इन सबको ऐड कर देंगे। अभी इन सबको तो हमने ऑलरेडी Direct Method में ऐड किया था, याद है ना। देखो seven plus eight fifteen plus two seventeen plus zero plus three, seventeen plus three हो जाएगा ट्वेंटी, तो zero two carry, two plus one three plus one four plus one five, तो आ जाएगा फिफ्टी। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया फिफ्टी। ये ऑलरेडी था, Direct Method में भी किया था, यहाँ पे सेम है, फ्रीक्वेंसी का कॉलम चेंज होता ही नहीं है, क्लास का कॉलम भी चेंज नहीं होता, क्लास मार्क का कॉलम भी चेंज नहीं होता, सिर्फ ये चीज नहीं करी है। वो कहाँ से आई, इधर से अज्यूम मीन लिखा और वो अज्यूम मीन यूज करके ये पूरा कॉलम कैलकुलेट किया। बच्चों एक जगह भी गलती हुई तो इसमें प्रॉब्लम हो जाएगा, इसलिए एकदम ध्यान से, नजर हटनी नहीं चाहिए, एकदम ध्यान से करना है, नजर हटी दुर्घटना घटी, एकदम ध्यान रखना है। अब ये मैंने कैलकुलेट कर लिया, अब इसको कैसे ऐड करोगे, यहाँ पे नेगेटिव है तो बैंड बजने वाली है लोगों की, तो पहले नेगेटिव वाला ऐड कर लो। ट्वेंटी एट और थर्टी सिक्स कितना होता है, सिक्स प्लस एट फोर्टीन और two plus one three plus three six. तो ये मुझे पता है कि ये दोनों को मिला के सिक्सटी फोर, लेकिन नेगेटिव आएगा, करेक्ट, माइनस सिक्सटी फोर। और इन दोनों को ऐड करके ट्वेंटी प्लस ट्वेल्व आएगा थर्टी टू, लेकिन ये प्लस आएगा। अब इन दोनों को भी तो ऐड करना है, समेशन का मतलब ये पूरे का सम, ठीक है। तो माइनस सिक्सटी फोर और थर्टी टू को ऐड करना है, कैसे करोगे, देखो minus sixty four plus thirty two, इसको ऐसे लिख सकते हो thirty two minus sixty four, छोटा नंबर माइनस बड़ा नंबर। मुझे पता है आंसर तो नेगेटिव आने वाला है। 64 में से 32 को माइनस करो, 4 माइनस टू, सिक्स माइनस थ्री, तो आंसर आएगा माइनस थर्टी टू। पक्का समझा? ये इंपॉर्टेंट है, अगर प्लस माइनस नहीं समझता है तो प्रॉब्लम होगा। टेंथ में आ गए हो, आना चाहिए। अगर नेगेटिव नंबर से डर लगता है तो मैंने उसके ऊपर एक वीडियो डाला है चैनल पे, सर्च करो और वो देखो अच्छे से। Yogesh Sir's Backbenchers space negative numbers डालना तो आपको वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। तो ये इस तरह आंसर आ गया इसका माइनस थर्टी टू, खत्म। अब नेक्स्ट स्टेप में तो हमको पता है दिस अपॉन दिस लेते हैं। इसके पहले यहाँ पे summation F I X I था और समेशन एफ आई था, यहाँ पे क्या आएगा summation F I D I upon summation F I, ऐसे आएगा ना। नीचे तो समेशन एफ आई आता है। अब देखो ये F I F I cut हुआ तो क्या बचा डी आई, तो मुझे ये कैलकुलेट करके क्या मिलेगा डी बार, एक्स बार नहीं मिलेगा। उसने पूछा एक्स बार है लेकिन मैं निकाल रहा हूं डी बार, मतलब आगे भी और काम बाकी है। तो डी बार का अगर मैं फॉर्मूला लिखूं तो क्या आएगा summation F I D I upon summation F I, ठीक है। यहाँ पे देख लो ये summation F I D I upon summation F I D bar क्यों हुआ, because imagine करो ये और ये कैंसिल हुआ तो डी आई बचता है ना, मतलब ये डी बार का फॉर्मूला है। सब्स्टिट्यूट करो, summation F I D I क्या है minus thirty two, summation F I है फिफ्टी, तो मुझे मिलेगा minus thirty two upon fifty. इसको सॉल्व करने के बहुत सारे तरीके हैं। यहाँ पे अगर मैं कट करूँ तो ये हो जाएगा टू ट्वेंटी फाइव हज़ार टू सिक्सटीन था, सिक्सटीन डिवाइड बाई ट्वेंटी फाइव करूंगा, जो भी आंसर है नेगेटिव में आएगा। लेकिन ये सॉल्व करना थोड़ा डिफिकल्ट है, इससे अच्छा मैं जीरो को अभी इग्नोर करता हूँ और थर्टी टू को फाइव से डिवाइड करता हूँ, ठीक है। अगर थर्टी टू को फाइव से डिवाइड करूंगा तो क्या आएगा फाइव सिक्स आर थर्टी, यहाँ पे टू बचा, decimal zero, five four jar twenty, twenty minus twenty zero, answer आया सिक्स पॉइंट फोर। लेकिन ये थर्टी टू को फाइव से डिवाइड किया है, ठीक है। यहाँ पे नीचे एक और जीरो, फिफ्टी से डिवाइड करना था, तो ये डेसिमल एक शिफ्ट हो जाएगा, मुझे मिलेगा जीरो पॉइंट सिक्स फोर। नेगेटिव है आगे तो ये नेगेटिव आएगा। नहीं समझ में आता है तो फेयर में मैं इसको कट करके ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करके बताऊंगा, ठीक है। लेकिन फाइव का टेबल आई थिंक ईजी होता है, इसलिए ऐसे करना चाहिए। तो ये जीरो पॉइंट सिक्स फोर आएगा, करेक्ट बच्चों। यहाँ पे फिफ्टी था, अगर यहाँ पे फाइव हंड्रेड होता ना तो ये डेसिमल दो पॉइंट शिफ्ट होता, ओके। अगर यहाँ पे तीन होते तो ये डेसिमल तीन पॉइंट शिफ्ट होता। ये हमने बचपन में किया हुआ है। नीचे अगर जीरो आते हैं तो डेसिमल लेफ्ट साइड शिफ्ट होता है, अगर ऊपर जीरो होते हैं तो डेसिमल राइट साइड शिफ्ट होता है, ठीक है। तो ये डिवाइड करके आपको आया minus zero point six four. अब ये डी बार है, उसने पूछा नहीं था भाई इसको, आपने निकाला है। अभी आपको कैलकुलेट करना है mean which is X bar. X bar का स्टैंडर्ड फॉर्मूला क्या आएगा जब भी आप डी बार निकालेंगे? एक्स बार का फॉर्मूला आएगा जो आपने अज्यूम्ड mean निकाला, ठीक है, उसमें वो दूरी जो एवरेज दूरी है वो ऐड कर देंगे। मैंने आपको बताया जो डी है, हमने हर एक जो क्लास मार्क है उसकी दूरी निकाली, और ये जो डी बार आया ना, ये एवरेज दूरी है, ठीक है, कि कितने दूर है हर एक टर्म, किससे, अज्यूम्ड मीन से कितना दूर है, ठीक है। तो जब मैं मीन निकालूंगा ना, तो अज्यूम्ड मीन तो मैंने पहले ही निकाला था ना, लेकिन ये अज्यूम्ड है, एक्चुअल मीन है वो अज्यूम्ड मीन से कितना दूर है वो निकालना पड़ेगा। ये अज्यूम्ड मीन ही आंसर होता तो कितना ईजी होता। टीचर को बोलेंगे सर अज्यूम्ड वर्ड इग्नोर कर दो, मीन तो बोल रहा है, फाइव लिख के खत्म, टेबल वेबल बनाएंगे ही नहीं, है ना। तो एक्चुअली चलेगा नहीं ऐसा। तो कैसे करेंगे, मीन लिखेंगे, अज्यूम्ड मीन जो हमने अज्यूम किया था उससे कितना दूर है वो हमने निकाल लिया डी बार, तो A plus D bar, okay. तो यहाँ पे आएगा ए तो फाइव है अपना, और डी बार अब भी हमने कैलकुलेट किया minus zero point six four, तो ये प्लस ऐसे लिखेंगे लेकिन ये डी बार ब्रैकेट में आएगा minus zero point six four. फिर ये प्लस इंटू माइनस माइनस होगा, तो ये फाइव तो ऐसे ही आएगा, लेकिन plus into minus minus zero point six four. Five में से जीरो पॉइंट सिक्स फोर माइनस करो, आपको मिलेगा फोर पॉइंट थ्री सिक्स। जादू नहीं है, आपको Direct Method में भी फोर पॉइंट थ्री सिक्स मिला था, यहाँ पे भी फोर पॉइंट थ्री सिक्स मिला है, क्योंकि ये जो डेटा है ना इसका मीन चेंज नहीं होता। आप भले मेथड चेंज कर दो लेकिन मीन तो सेम आने वाला है। तो यहाँ पे मीन आ गया फोर पॉइंट थ्री सिक्स। ये कैलकुलेशन मैंने आपको रफ में बताया था, फाइनल आंसर वैसे ही लिखेंगे जैसा उसमें लिखा था। आया समझ में? सेम क्वेश्चन हमने अज्यूम्ड मीन मेथड से सॉल्व किया तो हमको आंसर सेम आ रहा है, लेकिन एक स्टेप एक्स्ट्रा आ रहा है। ये स्टेप जो है एक्स्ट्रा आ रहा है। Direct Method में पहले ही मीन आ गया था, ठीक है, अज्यूम्ड मीन में ये स्टेप एक्स्ट्रा आया। आप सोचेंगे अरे क्यों फालतू में ये करना है। दो चीजें देखो, एक तो उसने पूछा है तो करना ही पड़ेगा। ये वाला क्वेश्चन मैं करा रहा हूं because मुझे चाहिए कि आप समझो कि मेथड क्या है। क्वेश्चन में तो उसने बोला था Direct Method से करो, अगर आपने अज्यूम्ड मीन मेथड से किया तो जीरो मिलेगा। मैं क्यों कर रहा हूं अज्यूम्ड मीन से, ताकि आपको तीनों मेथड एक ही क्वेश्चन में समझा दूं, क्लैरिटी आ जाए आपको, ठीक है। फिर तो हम लोग जो क्वेश्चन में जो मेथड पूछा है वही करेंगे, ओके। तो ये अज्यूम्ड मीन से कैलकुलेट किया, इसमें क्या डिफरेंस था, देखो ये कॉलम, ये कॉलम और ये कॉलम तो सेम होता है, इसमें एक्स्ट्रा आया ये कॉलम, ठीक है, और ये कॉलम तो हमको पता है हमेशा इसके पहले दो कॉलम का मल्टीप्लिकेशन होता है। एक्चुअली उसमें वैल्यूज चेंज हो रही है, डी आई आ रहा है, लेकिन पता तो है ना कि सेकंड लास्ट और उसके पहले वाला थर्ड लास्ट जो है उसका प्रोडक्ट होगा, करेक्ट। तो यहाँ पे ये कॉलम आपको एक्स्ट्रा मिला, कैसे आया, यहाँ पे हम लोग ने जो बीच वाली वैल्यू थी उसको अज्यूम्ड मीन ले लिया, और जो ये डी है डिविएशन, जिसको मैं दूरी बोल रहा हूं, ए से उसकी दूरी कितनी है हर एक की वो निकाल ली, ठीक है। और ये वाला तो हमेशा इस दोनों का मल्टीप्लिकेशन होता है, तो यहाँ पे एफ आई था और यहाँ पे डी आई, दूरी, हर एक की दूरी, इसलिए I, D I मतलब ये डी वन, ये डी टू, ये डी थ्री, लिखना नहीं है ऐसे, बट ये आई क्यों लिखा है, क्योंकि आई की value one two three four five change होती रहेगी, ठीक है। वन मतलब ये first row, second row, third row, fourth row, fifth row, वैसे होता है। अगर आपको मैंने पूछा एक्स थ्री कहाँ पे आएगा, देखो एक्स आई ये है ना, वन का टू थ्री, तो ये थर्ड रो है ना, तो ये हो जाएगा आपका एक्स थ्री।
ठीक है, ऐसे इजी होता है। आपने चेस खेला है क्या? चेस बोर्ड पे भी हर एक जो स्क्वायर होता है ना, हर एक बॉक्स, उसका एक नंबर होता है। आप अगर ऐसे ही चेस खेलते हो तो आपको नहीं पता होगा, लेकिन आप टूर्नामेंट्स वगैरह में पार्ट लोगे तो आपको पता होगा कि हर एक जो बॉक्स होता है उसका एक नंबर होता है। तो यहाँ पे हर एक बॉक्स का एक नंबर है, इसलिए ये आई से लेबल किया हुआ है। तो हमने अज्यूम्ड mean अज्यूम किया, फिर हर एक जो क्लास मार्क है उसकी अज्यूम्ड mean से दूरी निकाली। जैसे ये कॉलम कंप्लीट हुआ, मुझे पता है लास्ट वाला कॉलम तो इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन होगा, कर दिया, ऐड कर दिया। अब फॉर्मूला क्या होता है, this upon this, लेकिन this upon this is not mean x bar. Why? Because देखो F I F I cancel हुआ तो डी आई बच रहा है ना, मतलब ये आंसर आएगा डी बार। डी बार उसने पूछा नहीं था लेकिन निकाला डी बार, बट डी क्या है, दूरी, किससे, अज्यूम्ड mean से। तो mean क्या आएगा, अज्यूम्ड mean से दूरी, तो मुझे पता चल जाएगा एक्चुअल mean क्या है। वो मैंने यहाँ पे सब्स्टिट्यूट किया और आंसर आ गया 4.36 आवर्स। Okay, 1 2 3 4 5, 5 column because it is assumed mean method. तो यहाँ पे मैंने सेम फाइनल आंसर लिख दिया, the mean of the time spent by the students for their studies is 4.36 hours. आया समझ में, है ना एकदम सिंपल। अब इसको फेयर में कैसे लिखेंगे देखो, फेयर में मैं रफ वर्क भी बता दूंगा। ओके, तो ऐसे आएगा फेयर में, देख लो एक बार, ये टेबल बना दिया, वीडियो पॉज करके फटाफट से टेबल कॉपी करो। उसके बाद यहाँ पे कैलकुलेशन किया, summation F I D I upon F I, D bar आया, माइनस थर्टी टू अपॉन फिफ्टी, देखो मैंने यहाँ पे thirty two divide by five किया तो आंसर आ रहा है सिक्स पॉइंट फोर, लेकिन thirty two divide by fifty है तो सिक्स पॉइंट फोर में पॉइंट और एक शिफ्ट हो जाएगा तो आ जाएगा पॉइंट सिक्स फोर। नहीं आता है तो चुपचाप टू ट्वेंटी फाइव हज़ार टू सिक्सटीन हज़ार, सिक्सटीन डिवाइड बाई ट्वेंटी फाइव कर लेना तो भी सेम आंसर आएगा। ये डिवीजन खुद से करना है। फिर ए प्लस डी बार में five plus minus zero point six four minus हो गया, five minus zero point six four यहाँ पे कैलकुलेट किया फोर पॉइंट थ्री सिक्स। ये mean के यहाँ पे ही आप तो आवर्स लिख दो, ठीक है, या फिर फाइनल आंसर भी लिखो, mean of the time spend by the students for the studies is four point three six hours. अगर आपने ये आवर्स नहीं लिखा तो आपके मार्क्स कट होंगे, तो आदत डालो कि यहाँ से ही आवर्स लिख दो, ठीक है, mean is four point three six hours और यहाँ पे भी आवर्स मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, ऐसा आएगा। तो ये यूनिट्स लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है। कर लिया ये वाला पार्ट भी कॉपी। तो अज्यूम्ड mean method से हमने सेम क्वेश्चन सॉल्व किया और आंसर आया फोर पॉइंट थ्री सिक्स आवर्स। अब हम सेम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे Step Deviation Method से। मुझे पता है वीडियो बहुत लंबा हो गया और हमने सिर्फ एक क्वेश्चन सॉल्व किया, लेकिन ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं और आप एक बार तीनों मेथड में जो डिफरेंस है वो समझ गए ना, तो आपको इसमें कभी कोई प्रॉब्लम ही नहीं आएगा। स्टेप वाइज जो मैं बता रहा हूं सिर्फ वैसे ही करना है और दिमाग लगाना ही नहीं है, ठीक है। अब नेक्स्ट करते हैं Step Deviation Method. Step Deviation Method में कितने कॉलम्स होंगे? वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, याद है ना, M S Dhoni, M S Dhoni में स्टेप डेविएशन। ओके, अब इसमें सबसे पहला कॉलम है क्लास, राइट, और सेकेंड लास्ट कॉलम होता है फ्रीक्वेंसी।
ठीक है, अब हमको पता है कि जो सेकंड कॉलम है वो तो क्लास मार्क का आएगा। अज्यूम्ड मीन मेथड में हमने उसके बाद दूरी निकाली थी डी आई, वो भी यहाँ पे आएगा ही, सेम आएगा जो अज्यूम्ड मीन में आया था, बट एक एक्स्ट्रा कॉलम आ जाएगा उसके बाद। एंड ये जो भी कॉलम आया उसमें जो वैल्यूज आई वो इसके साथ मल्टीप्लाई होगी और हमको ये मिल जाएगा। तो ये जो नया वैल्यू है ना उसको बोलेंगे यू आई। ठीक है, ये यू आई एक नया सिंबल है इसमें, तो यहाँ पे जो आएगा वो क्या आएगा, एफ आई और यू आई का मल्टीप्लीकेशन, राइट। सेकेंड लास्ट और थर्ड लास्ट जो है दोनों का मल्टीप्लीकेशन आएगा। तो यहाँ पे जब समेशन करोगे सिग्मा तो वो एफ आई यू आई आएगा। ठीक है, ये चेंज नहीं होता, तीनों मेथड में सेम रहता है। यहाँ पे क्या हुआ, अज्यूम्ड मीन तक यहाँ पे था, ये एक एक्स्ट्रा कॉलम आ गया, इसलिए एक कॉलम बढ़ गया। ओके, अब ये कैसे कैलकुलेट करते हैं, मैंने अज्यूम मीन में आपको बताया था। ये तो सेम टू सेम है तीनों, ठीक है, जो पहले मेथड में किया था Direct Method में सेम है, कोई डिफरेंस नहीं है। अब अज्यूम मीन में हम लोग पहले इसको अज्यूम्ड मीन करेंगे, तो ये हो गया अपना ए, तो ए की वैल्यू है फाइव, तो यहाँ पे ए के जगह पे फाइव सब्सटीट्यूट कर दो। अभी हर जगह आप क्या करोगे, एक्स आई माइनस फाइव, इसके लिए करोगे वन माइनस फाइव, तो क्या आ जाएगा माइनस फोर। अज्यूम मीन में किया था, इधर क्या आ जाएगा थ्री माइनस फाइव, वो आ जाएगा माइनस टू। फिर यहाँ पे क्या आएगा फाइव माइनस फाइव, तो ये आ जाएगा जीरो। यहाँ पे आएगा seven minus five which is two, इसके लिए आएगा नाइन माइनस फाइव, क्योंकि देखो एक्स आई की जगह पे नाइन आया, माइनस फाइव तो सेम है, नाइन माइनस फाइव आ जाएगा फोर। इसका टोटल करते हैं क्या, नहीं करते, ठीक है। अब ये यू आई कैसे निकालेंगे, यू आई का फॉर्मूला है U I equal to D I upon G. अब एक जी नया है, डी आई तो मैंने यहाँ पे कैलकुलेट किया है, एक जी नया आया, ठीक है। ये जी के पहले ना यहाँ पे एच का सिंबल यूज करते थे, जो बहुत इजी था याद करना, जी भी इजी है। G is nothing but the width of this group, इसलिए जी से इसको डिनोट किया है। ये ग्रुप की विड्थ कैसे निकालोगे, इसकी विड्थ देखो टू माइनस जीरो, टू की विड्थ है ना, इसमें जीरो से लेके टू तक सब आ रहे हैं। आप देखोगे ना तो सब जगह जी की वैल्यू ये होगी। टेक्स्ट बुक में ऐसा दिया है कि इसका जीसीडी निकालना है, मत निकालो, खाली इसकी विड्थ देख लो, वही होता है जी। तो टू और फोर कितना गैप है देखो दोनों के बीच में, गैप निकालना है तो फोर माइनस टू करोगे तो टू का गैप है, हर जगह टू का ही गैप होगा देखो। तो जी की वैल्यू क्या हो जाएगी अपनी टू। तो जब क्वेश्चन शुरू करेंगे ना तो ऊपर एक लाइन छोड़ देना और वहां पे लिखना here we take A equal to five and G equal to two. ये टू कहां से आया जी, two minus zero, four minus two, six minus four, eight minus six, ten minus eight. जो भी लोअर क्लास है अपर क्लास है, अपर माइनस लोअर आपको जी दे देगा। ओके, तो यहाँ पे अब मैं D I upon G substitute करता हूं, तो आएगा minus four अपॉन जी क्या है टू, क्या आ जाएगा टू वन जार टू टू जार, तो आ जाएगा माइनस टू, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया माइनस टू। इसके जगह पे क्या आएगा, इधर जब मैं करूंगा तो फॉर्मूले में सब्स्टिट्यूट करो, डी आई की वैल्यू है माइनस टू अपॉन जी की वैल्यू क्या है, जी की वैल्यू फिक्स है टू, टू टू कट बचा माइनस वन, राइट, तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा माइनस वन। जब इधर सब्स्टिट्यूट करूंगा डी आई क्या है जीरो, तो डी आई के जगह पे जीरो अपॉन जी की वैल्यू क्या है two, zero divide by two, two मत बोलना, जीरो को कोई भी नंबर से डिवाइड करो कुछ नहीं मिलेगा, जीरो मिलेगा, तो ये आ गया जीरो। फिर ये है टू डिवाइड बाय जी क्या है, जी भी टू है, टू वन जार वन अपॉन वन is one, तो यहाँ पे आ जाएगा आपको वन। जब ये आएगा डी आई की वैल्यू क्या है फोर, तो फोर अपॉन जी की वैल्यू क्या है टू, टू वन जार टू टू जार, टू अपॉन वन होता है टू, तो ये आ गया अपना टू। ओके, अब सारे कॉलम्स हो गए, तो अपने को पता है सेकंड लास्ट और थर्ड लास्ट को मल्टीप्लाई करो, F I into you आई, तो सेवन इंटू माइनस टू, ये प्लस है, plus into minus minus, two seven jar fourteen, तो माइनस फोर्टीन। फिर से देखो ये प्लस है, प्लस इंटू माइनस माइनस, फिर वन एटीन जार एटीन, तो minus eighteen, twelve into zero zero, ten into one ten, three into two six. फिर क्या करना है, इन सबको ऐड करना है, इन सबको हम तीसरी बार ऐड करें ये वाले को, ये चेंज हो रहा है लेकिन ये तो सेम था ना फ्रीक्वेंसी, याद है क्या आ रहा है इसका फिफ्टी, एक बार कंफर्म कर लो, तो ये आपको आ जाएगा फिफ्टी। अब ये ऐड करके देखते हैं, देखो माइनस फोर्टीन और minus eighteen, eight plus four twelve और वन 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 थ्री, तो ये आ गया माइनस थर्टी टू। मैंने पहले ये दोनों को ऐड करके माइनस थर्टी टू कर लिया और ये दोनों को करोगे तो आएगा सिक्सटीन, ठीक है। फिर ये सबको करना है तो ये दोनों को करो, बीच में तो जीरो है, जीरो तो कुछ आएगा ही नहीं ना ऐड में, minus thirty two plus sixteen, या फिर आप कर लो sixteen minus thirty two, correct. ये पांचों को ऐसे ही ऐड करोगे ना, एक एक करके आपको करना है ऐसे, देखो minus fourteen plus minus eighteen plus zero plus ten, ये टेन का ब्रैकेट मत डालो, प्लस टेन प्लस सिक्स ऐसा है, तो टेन प्लस सिक्स आ जाएगा सिक्सटीन, और ये जब सॉल्व करोगे तो आ जाएगा माइनस थर्टी टू, ठीक है। Minus thirty two plus sixteen करना, उसको आप लिख सकते हो सिक्सटीन माइनस थर्टी टू, क्या आएगा थर्टी टू माइनस सिक्सटीन होता है सिक्सटीन, छोटा नंबर माइनस बड़ा नंबर है इसलिए आंसर नेगेटिव आएगा, तो आएगा माइनस सिक्सटीन, तो यहाँ पे आप लिख देंगे माइनस सिक्सटीन। हो गया, टेबल बन गया। अब टेबल के बाद तो स्टैंडर्ड है this divide by this, okay. तो इधर दिस डिवाइड बाय दिस करेंगे तो क्या वैल्यू मिलेगी, देखो यहाँ पे दिस डिवाइड बाय दिस किया तो क्या मिलेगा, देखो इमेजिन करो ये और ये कैंसिल होगा तो क्या बचेगा यू आई, तो यहाँ पे मुझे क्या मिलेगा यू बार, तो यहाँ पे लिख दो यू बार। यू बार पूछा था क्या, नहीं। डी बार पूछा था क्या, नहीं। डी बार आप यहाँ पे निकाल भी नहीं पाओगे बिकॉज आपने एफ आई और डी आई को मल्टीप्लाई भी नहीं किया, ये स्टेप डेविएशन मेथड है, इसमें यू आएगा, ठीक है। तो हम लोगों ने यू बार निकाला। अभी F I U I summation क्या है माइनस सिक्सटीन और समेशन एफ आई फिफ्टी, तो ये आ जाएगा माइनस सिक्सटीन अपॉन फिफ्टी। इसको डिवाइड करके हम देखो दो ऑप्शन है हमारे पास, हम लोग इसको ऐसे कर सकते हैं, टू ट्वेंटी फाइव जार और टू एट जार, एट अपॉइंट ट्वेंटी फाइव बचा, आप एट डिवाइड बाई ट्वेंटी फाइव कर लो, ठीक है, चलेगा। जीरो पॉइंट यहाँ पे आएगा eighty, twenty five three jar seventy five बचा five, zero twenty five to jar fifty, answer आ गया जीरो पॉइंट थ्री टू। यहाँ पे माइनस है तो हम लिखेंगे minus zero point three two, okay. या फिर आप ऐसे भी कर सकते हो, सिक्सटीन डिवाइड बाय फाइव कर लो, फिफ्टी का जीरो इग्नोर करो, फाइव थ्री जार फिफ्टीन बचा one, decimal zero, five to jar ten, zero, three point two आया, लेकिन ये फाइव से डिवाइड किया था, नीचे एक और एक्स्ट्रा जीरो है तो डेसिमल शिफ्ट होगा और ये बन जाएगा जीरो पॉइंट थ्री टू। यहाँ पे माइनस है तो ये भी माइनस आएगा, ठीक है। तो यू बार मिल गया। अब यू बार उसने पूछा नहीं है, लेकिन यू बार हमने निकाला है। ये यू क्या है? ये एक स्टेप है, ठीक है, ये जो दूरी है उसका एक स्टेप है। आपको जब ग्राफ बनाएंगे तब आपको स्टेप का मतलब अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। जब हम आगे के प्रैक्टिस सेट करेंगे उसमें आ जाएगा वो। तो यहाँ पे जब मैं मीन कैलकुलेट करूंगा तो उसमें क्या क्या आएगा, अपना ए तो आने ही वाला है, ए प्लस जो अज्यूम्ड मीन में आ रहा था, ठीक है। अभी उसमें हम लोग क्या करते थे, अज्यूम मीन मेथड में ए प्लस डी बार करते थे। तो ऐसा मत करना कि यहाँ पे ए प्लस यू बार कर लिया, क्यों? बिकॉज ये यू बार डी से लिंक्ड है, ठीक है, और ये डी एक्स आई से लिंक्ड है, लेकिन ये यू को डी से कौन लिंक करता है? जी, ठीक है। अब मुझे बताओ यहाँ से डी आई का वैल्यू निकालना है तो क्या आएगा, ये जी को उधर भेज दो, ये जी यहाँ पे डिवाइड हो रहा है, वहां जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो मुझे मिलेगा you equal to, ये U G equal to D, दिख रहा है, डी का वैल्यू क्या आ गया, you into ji, correct. तो यहाँ पे अज्यूम मीन में आप क्या लिखते थे, X bar is equal to A plus D bar लिखते थे ना, तो डी बार के जगह पे क्या आ जाएगा, डी बार के जगह पे आ जाएगा, देखो डी के जगह पे क्या आएगा, you into जी। तो क्या आ जाएगा फॉर्मूला, तो जैसे अज्यूम्ड मीन में किया था X bar equal to A plus D लिखते थे, ठीक है। यू का फॉर्मूला क्या था, यू का फॉर्मूला था डी अपॉन जी, तो ये जी उधर जाएगा, देखो तो U G equal to D. अब डी बार लिखते थे ना यहाँ पे, तो यहाँ पे यू के ऊपर भी बार आ जाएगा, जी के ऊपर क्यों नहीं आएगा, क्योंकि जी तो फिक्स है, ठीक है, जी का एक ही वैल्यू है फिक्स, तो उसके ऊपर बार नहीं आएगा, उसका एवरेज निकालने की जरूरत नहीं है। तो ये डी बार को कैंसिल करके उसके जगह पे लिखेंगे U bar G, okay. U bar का वैल्यू यहां से लेंगे और जी तो हमने पहले ही ऊपर लिख दिया था, यहां देख लो जी इज टू, कैसे आया था जी, इसका विड्थ है, ठीक है, टू माइनस जीरो करोगे तो भी जी मिलेगा, फोर माइनस टू करोगे तो भी जी मिलेगा, सिक्स माइनस फोर करोगे तो भी जी मिलेगा, हर जगह जी मिलेगा क्लास में, ठीक है। तो यहाँ पे ए प्लस कोई नया फॉर्मूला नहीं है, सेम जो अज्यूम्ड मीन में था वही है, लेकिन यहाँ पे डी नहीं आएगा, यू और जी आएगा, ओके। समझाया मैंने कैसे है, इसमें से मिला देखो डी के जगह पे you into ji.
अब सब्स्टिट्यूट करो, ए अपना है 5 प्लस you बार है माइनस जीरो पॉइंट थ्री टू, तो यहाँ पे ब्रैकेट डाल देते हैं minus zero point three two into G, G अपना 2 है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो 5 तो ऐसे ही रहेगा, ये दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, minus into plus minus zero point three two into two करके देखो, zero point three two into two किया तो टू टू ज़ार फोर, टू थ्री ज़ार सिक्स, जीरो पॉइंट सिक्स फोर आ जाएगा, ठीक है, लेकिन नेगेटिव बिकॉज माइनस है। अब ये दोनों को ऐड करना है तो प्लस माइनस आ जाएगा माइनस, तो नीचे मैं लिखूंगा 5 प्लस माइनस हो जाएगा minus zero point six four. Five minus zero point six four already हमने कर लिया है, आता है 4.36। किस चीज का मीन था ये? ये मीन था नंबर ऑफ आवर्स का, तो इसका यूनिट नहीं भूलना है, लिखना है 4.36 आवर्स। और फाइनल आंसर क्या लिखेंगे? तो इसके पहले दो मेथड में किया था, सेम फाइनल आंसर आएगा। The mean of the time spend by the students for their studies is 4.36 hours. इसका रफ वर्क मैंने ऑलरेडी रफ में आपको करके बता दिया है, जब इसको फेयर में बताऊंगा तो साइड में यहाँ पे मैं रफ वर्क भी बता दूंगा। बट समझ में आया डिफरेंस? यहाँ पे ये वाला कॉलम एक्स्ट्रा है, ये कॉलम कहाँ से आया? इसमें से, और जी यूज करके। जी कहाँ से आया? इसमें से, ठीक है। तो आपने देखा कि हमने तीन मेथड से ये सेम क्वेश्चन सॉल्व किया, एक बार Direct Method, दूसरी बार Assumed Mean Method और तीसरी बार Step Deviation Method. हर चीज में अलग-अलग कॉलम्स थे, लेकिन फिर भी फाइनल आंसर सेम आया है। मैंने आपको फॉर्मूले भी बहुत डिटेल में एक्सप्लेन किए हैं, तो आपको अभी तक दिमाग में बैठ गया होगा कि ज़्यादा डिफरेंस है नहीं, एक एक कॉलम का डिफरेंस है हर एक मेथड में, ठीक है। और वो कॉलम चेंज होता है तो यहाँ पे वैल्यूज भी चेंज हो जाती है। ये कैसे आता है वो भी मैंने आपको बताया। ये F I F I imagine करो कैंसिल होता है तो यहाँ पे यू बार है, इसके पहले में यहाँ पे डी आया था तो F I F I cancel होकर यहाँ पे डी बार मिलता था, ठीक है। ये यू बार जी डी बार के जगह पे ही आया है, दूरी से ही आया है, ठीक है। तो इसको फेयर में कैसे करेंगे देखो एक बार। फेयर में मैंने यहाँ पे रफ वर्क भी आपको करके बता दिया है, अलग-अलग टाइप का मैंने डिवीजन भी आपको करके बताया ताकि आपकी कैलकुलेशन सिंपल हो जाए, ठीक है। तो ये फटाफट से Step Deviation Method भी कॉपी कर लो, अगर चाहिए तो यहाँ पे ऊपर लिख दो Step Deviation Method, ठीक है। तो हम लोगों ने सेम क्वेश्चन तीन मेथड से किया, ये कॉपी कर लो पॉज करके, डन। अब ये इसके नीचे का पार्ट, ये भी फटाफट से कॉपी कर लो, हो गया। तो आज का वीडियो काफी लंबा हो गया है, बट आज के वीडियो में मैंने Practice Set 6.1 का सिर्फ एक क्वेश्चन कराया, लेकिन तीन अलग-अलग मेथड्स हैं। ये देख लो, यही टेबल यूज किया है। उसने पूछा था सिर्फ Direct Method, वो तो हमने किया ही, लेकिन सेम क्वेश्चन हमने Assumed Mean Method से किया एंड Step Deviation Method से भी किया, ठीक है, ताकि आपको समझ में आए कि आंसर सेम आता है, लेकिन जो पूछा वही करना पड़ता है, पर मेथड अलग-अलग है। अगर उसने नहीं दिया होता ना Direct Method, तो हम ये दोनों में से कोई और मेथड यूज कर सकते थे, ये Direct Method भी कर सकते थे। अभी आगे के क्वेश्चंस में क्या होगा, टेबल अलग हो जाएगा लेकिन मेथड अलग होगा। देखो यहाँ पे पूछा है Assumed Mean, तो हम लोग सिर्फ ये Assumed Mean से करेंगे। थर्ड वाला पूछा है Direct Method से, तो हम लोग सिर्फ Direct Method से करेंगे। फोर्थ वाला सिर्फ Assumed Mean, तो Assumed Mean, and fifth and six Step Deviation से बोला है तो हम Step Deviation से करेंगे, ठीक है। तो अगर आप बहुत ज़्यादा खुद से सॉल्व करने की कोशिश करना चाहते हैं तो यहाँ पे ये आप Direct Method का एक क्वेश्चन कर सकते हैं, Assumed Mean का भी एक क्वेश्चन कर सकते हैं। मैंने आपको ऑलरेडी मेथड सिखा दिया है, लेकिन नहीं करने का मन है तो टेंशन नहीं है। नेक्स्ट lecture में मैं आपको हर क्वेश्चन, ये पूरे सारे क्वेश्चन सॉल्व कराने वाला हूँ, ठीक है। बट उसके पहले मुझे चाहिए कि आपको कुछ बेसिक चीजें याद रह जाएं कि Direct Method में कॉलम्स कौन से हैं। चार कॉलम होते हैं, Assumed Mean में पांच होते हैं और Step Deviation में छह होते हैं। याद करने की ट्रिक मैंने आपको ऑलरेडी दे दी है, ठीक है, तो वो रिवाइज करना नेक्स्ट lecture के पहले। तो आज का वीडियो यहीं पे खत्म करते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करना, लिंक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर करना ताकि उनको भी ये वाला चैप्टर और ये सारे मेथड्स के बीच में डिफरेंस और मेथड के कॉलम्स कौन से हैं वो समझ में आ जाए। जो शॉर्टकट ट्रिक मैंने आपको बताई है द्रविड़, मोहम्मद अजहरुद्दीन और एम एस धोनी वाली, वो भी उनको बताना ताकि उनको भी अच्छे से समझ में आ जाए। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर दिया है तो थैंक यू। आप टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, सेम नाम है Yogesh Sir's Backbenchers, Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। नहीं किया है सब्सक्राइब तो देखो नीचे बटन है उस पर क्लिक कर दो और बाजू में बेल आइकन आएगा वो भी क्लिक कर देना ताकि जब मैं नया वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन आए और आपको इंपॉर्टेंट lecture मिस ना करें। कमेंट्स में मुझे जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और आपका फेवरेट प्लेयर कौन है, द्रविड़, अजहरुद्दीन के एम एस धोनी, वो भी कमेंट में बता सकते हैं। Thank you so much for watching this video.